लोग कैसे हो आप सब? जल्दी जल्दी लाइव आ जाओ। I guess अभी लाइव आ चुके हैं हम। देखते हैं एक बारी अपडेट कर देता हूँ मैं टेलीग्राम चैनल पे ताकि आपके सभी दोस्त ज्वाइन कर सकें। तो आज हम क्या पढ़ने वाले हैं? आज आपने हार्ट तो देख लिया है, तो आज हम पढ़ने वाले हैं Body Fluids and Circulation के अंदर हार्ट के बारे में कि स्ट्रक्चर क्या रहता है हार्ट का और फिर बाकी सारी चीज़ें। एक Cardiac Cycle के बारे में देखेंगे कि जो आपका दिल धड़कता है वो कैसे धड़कता है, किस चीज़ के लिए धड़कता है, क्यों धड़कता है, इन सब चीज़ों के बारे में देखेंगे। तो इसके पहले मैं अभी टेलीग्राम चैनल पे अपने अपडेट कर देता हूँ कि हम लाइव आ चुके हैं। चलो चलिए अभी अभी शुरू करते हैं। ऑडियो ऑडियो क्लियर है सभी को? ऑडियो में कोई डिस्टर्बेंस वगैरह तो नहीं है किसी भी चीज़ की? अगर ऐसा है तो एक बारी जल्दी से बता दो ताकि हम उसको ठीक कर सकें। देखते हैं कौन कौन बच्चे अभी हमारे साथ ऑनलाइन है। चैट चैट एक सेकंड थोड़ा सा डिले आ रहा है मेरे को, चैट एक बारी चेक कर लेता हूँ मैं, ठीक है। चलो अगर किसी को कुछ भी डाउट है तो कल वाला वीडियो के अंदर किसी को भी कुछ भी डाउट है तो कमेंट सेक्शन में आप ड्रॉप कर सकते हो कमेंट, मैं आपको आपका डाउट बता दूंगा। चले फिर आज का शुरू करें। तो हाजिरी दे दो, जितने भी बच्चे अभी आ चुके हैं सभी बच्चे अपना प्रेजेंस दे दो कि आ चुके हैं। चलो शुरू करते हैं आज की क्लास। तो आज के टॉपिक में हम क्या क्या देखने वाले हैं, तो देखो बहुत इंटरेस्टिंग रहने वाला है आज का टॉपिक। Structure of Heart देखेंगे, पीएफओ देखेंगे, एक कंडीशन होती है पेटेंट फोरामेन ओवेल, एक कंडीशन होती है पेटेंट फोरामेन ओवेल, वो देखने वाले हैं। हाई हैंड रिटन नोट्स, कैसे हो आप? जितने भी बच्चे ऑनलाइन है सभी चैट बॉक्स में फटाक से अपना नाम लिख दो, है ना, नाम, हाय हेलो कुछ भी लिख दो। चलो फिर हम देखने वाले हैं दूसरी condition patent ductus ductus arteriosus. Patent मतलब होता है बचा हुआ, डक्टस आर्टेरियोसस कोई ऐसा स्ट्रक्चर है जो कि एम्ब्रियोलॉजिकली प्रेजेंट था। फिर हम देखेंगे नोडल टिश्यूज़ के बारे में, कुछ नोडल टिश्यूज़ प्रेजेंट होते हैं जो कि हार्ट में इम्पल्स जनरेट कर सकते हैं, तो उनके बारे में देखेंगे। फिर हम देखेंगे वॉल्व किस किस टाइप के, कहाँ कहाँ पे वॉल्व्स हैं, क्या नाम उनका होता है, direct direct match the following में आ जाता है आपसे। फिर हम देखेंगे कंडक्टिंग सिस्टम ऑफ हार्ट के बारे में, ये कंडक्टिंग सिस्टम क्या है, कैसा क्या पूरा मैकेनिज्म है जो चीज़ें कंडक्शन में हेल्प कर रही है। फिर हम देखेंगे Cardiac Cycle के बारे में। फिर हम लास्ट में heart function and cardiac cycle, ये एक्चुअली इकट्ठा ही है। हार्ट का फंक्शन क्या होता है, दिल धड़कना है, ब्लड को पंप करना है, ये आपका फंक्शन है। Cardiac Cycle क्या है उसके बारे में हम देखने वाले हैं। तो अगर किसी को कुछ भी डाउट है तो बता दीजिए। हेलो चोको गए, नमस्कार। हेलो सफरीना, कैसे हो आप? वीडियो नहीं आ रही है? वीडियो बच्चे आ तो रही है, मेरे को पूरा क्लियर दिखा रहा है। दीप्ति मियाँ हेलो, हेलो अनिरुद्धा, कैसे हो आप? ओके चलो शुरू करते हैं, ठीक है। अभी का फिर आप आज का सेशन शुरू करते हैं। देखो आप सभी को पता ही है कि मैं अभी जस्ट इन्फ्लुएंजा से रिकवर कर रहा हूँ। स्वाइन फ्लू दूसरा स्ट्रेन आप बोल सकते हैं, स्वाइन फ्लू बहुत कॉमन है। तो मैं बहुत ज़्यादा तेज़ या फिर बहुत ज़्यादा जल्दी जल्दी नहीं पढ़ा पाऊँगा आपको, ठीक है। तो साथ में पेशेंसली बैठिए और आज का टॉपिक बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये पूरा समझने वाला है। एक बार ही समझ आएगा। आप जिस दिन मेडिकल कॉलेज में जा रहे हो, जिस दिन मेडिकल से मेडिकल कॉलेज से निकल रहे हो, जिस दिन आप एक परफेक्ट डॉक्टर बन रहे हो, उस दिन भी आपको कोई भी पूछेगा Structure of Heart के बारे में या फिर Cardiac Cycle के बारे में, आपको हमेशा पता होना चाहिए। तो अपने आप को तैयार कर लो इन दो चीज़ों के लिए कि जो आज का टॉपिक ऑफ डिस्कशन है वो बहुत इंपॉर्टेंट है। और मैंने इतना लेंदी आपका रखा भी नहीं है, सिर्फ चार वीडियोस आपकी रखी है, दो वीडियोस मैं करा चुका हूँ आपको बहुत ईजीली। आज हमारा सेकंड लास्ट लेक्चर है, कल एक लास्ट लेक्चर रहेगा, हो जाएगा ये वाला चैप्टर। और बहुत बड़ा चैप्टर है तो इसलिए मैंने बहुत कंसाइज वे में बहुत अच्छे तरीके से आपको डिलीवर करने की कोशिश करी है। तो चलो अभी देखते हैं। हेलो अरीबा, कैसे हैं आप? चलो तो आज हम देखेंगे Structure of Heart के बारे में। तो सबसे पहले तो ये देखो क्या दिख रहा है। पहली बात तो ऐसे जो बना देते हो ना, ये दिल नहीं है भैया, ऐसा दिल नहीं होता है, ठीक है। दिल कैसा होता है? दिल हमारा होता है ऐसा। अगर मेडिको हो आप, अगर आपसे कभी भी दिल के बारे में पूछा जाए तो आप इसको ऐसे नहीं बनाओगे, कैसा बनाओगे? जैसा आपको दिख रहा है। बट आप पूछोगे कि दिल को ऐसा क्यों बनाते थे, देखो सिमिलर सिमिलर तो दिख रहा है ना, थोड़ा सा सिमिलैरिटी दिख रही है, इसीलिए इस दिल को हम कभी ऐसे ड्रॉ कर देते हैं, पेन के ऊपर ऐसे हम ड्रॉ कर देते हैं ना दिल को, तो उसका रीज़न ये होता है, ठीक है। तो अब ये चीज़ याद रखना, ये वाला जो एरिया है ना, ये जो टिल्टेड पोर्शन है, ये जितनी भी चीज़ें मैं बताऊंगा आपको, ये लेफ्ट साइड रहेगा, ये क्या रहेगा, राइट साइड रहेगा, ठीक है। अभी हम डायग्राम को समझते हैं। सर neet के लिए ये वीडियो है, हाँ हाँ बच्चे neet के लिए वीडियो है, ठीक है। तो चलो देखो, ये लेफ्ट साइड रहेगा बच्चों, ये राइट साइड रहेगा, ठीक है। सिंपल सा कंसेप्ट है। तो अब ये देखो, ये जो ये पॉइंट होता है ना, इसको हम बोलते हैं एपेक्स। एपेक्स मतलब चोटी टाइप का होता है, उसको हम बोलते हैं एपेक्स। तो ये कहाँ है? लेफ्ट साइड में। तो हार्ट जो होता है पूरा लेफ्ट साइड में नहीं होता है, बट जो उसका जो मेजर पोर्शन, थोड़ा सा पोर्शन होता है वो लेफ्ट साइड में होता है, इसीलिए लेफ्ट हार्ट की पोजीशन हम बोल देते हैं लेफ्ट साइड में होता है। फिर उसके बाद आपको क्या क्या दिख रहा है, ये पल्मोनरी वेन, आर्टरी, ये सब बाद में देखेंगे, ठीक है। तो ये जो लेफ्ट साइड है, लेफ्ट साइड में एक वॉल दिख रहा है, इसका क्या नाम है? माइट्रल वॉल्व, ठीक है। उसके साथ में देखो यहाँ पे कुछ चीज़ें दिख रही हैं, एक दो, ठीक है, यहाँ पे भी एक दो दिख रहा है, ठीक है। तो ये जो ये बाहर निकल रही है ना, ये पेपिलरी मसल्स हैं। क्या हैं? पेपिलरी मसल्स हैं। और यहाँ पे आपको दिख दो दिख रही हैं, ठीक है। तो ये है माइट्रल वॉल्व। फिर उसके बाद बच्चों यहाँ पे देखो क्या दिख रहा है, यहाँ पे दिख रहा है पल्मोनरी एंड ट्राइकस्पिड, यहाँ पे एओर्टिक भी दिख रहा है आपको, ठीक है। एओर्टिक वॉल्व और पल्मोनरी वॉल्व के बारे में आपको बताता हूँ, बट यहाँ देखो ट्राइकस्पिड वॉल्व है, ठीक है। तो यहाँ पे सिर्फ ना आपको दो ही चीज़ें दिख रही है, यहाँ दो दो ही कस्प दिख पा रहे हैं इसके, यहाँ पे दो ही मसल्स दिख पा रही हैं, बट यहाँ पे कितनी होती है टोटल? तीन होती है, इसीलिए इसका क्या नाम दिया है? ट्राइकस्पिड वॉल्व, ठीक है। फिर उसके बाद देखो एओर्टा की जो ओपनिंग है उसको गार्ड कर रहे हैं एक वॉल्व, उसका नाम दिया है एओर्टिक वॉल्व। और जो पल्मोनरी आर्टरी को जो गार्ड कर रहा है उसको हमने बोला है पल्मोनरी वॉल्व। इतना आपको याद रखना है, अभी सिर्फ इतना जानने की ज़रूरत है, उसके बाद आगे की चीज़ें देखते हैं।
तो पहले इंट्रोडक्शन देखते हैं Structure of Heart के बारे में कि पहले तो हमें ये पता होना चाहिए कि हार्ट कहाँ पे होता है, हार्ट कहाँ होता है। तो हार्ट जो होता है बच्चों, देखो अगर आप जैसे ऐसे दो लंग्स देखोगे, अगर ऐसे आपके दो लंग्स हैं, सपोज ऐसे सपोज दो लंग्स हैं, ठीक है, तो ये लंग भी ऐसा कुछ होगा, ऐसा कुछ होगा मतलब, ठीक है। तो ये जो बीच में एरिया होता है ना, दो लंग्स के बीच में एरिया होता है, ये लेफ्ट वाला होगा, ये राइट वाला होगा। तो ये जो दो लंग के एरिया होता है, ये जो बीच में एरिया होता है, इस एरिया को बोला जाता है क्या? मीडियास्टाइनम। क्या बोलते हैं बच्चों? मीडियास्टाइनम। मेरे साथ में चैट बॉक्स में लिखो, नहीं तो बोलो, ठीक है। साथ के साथ हमें याद करके जाना है, जो भी चीज़ मैं पढ़ा रहा हूँ साथ के साथ याद करके जानी है, क्योंकि Structure of Heart में सब रटने का है काइंड ऑफ। अगर आपने देखा तो समझ आएगा, नहीं तो भूल जाओगे। तो इस एरिया को बोलते हैं मीडियास्टाइनम। इसको क्या बोलते हैं? मीडियास्टाइनम। तो मीडियास्टाइनम के बारे में देखो, the heart is located in mediastinum. कहाँ होता है? मीडियास्टाइनम के अंदर। फिर उसके बाद बाद में दूसरी चीज़ देखते हैं। अगर हार्ट की बात करते हैं तो यहाँ देखो, ये ग्रे कलर का कुछ दिख रहा है, ग्रे कलर का कुछ दिख रहा है, फिर यहाँ थोड़ा सा लाइट, यहाँ डार्क ग्रे है, लाइट ग्रे और यह पिंकिश है, है ना, ये है। और फिर उसके बाद अंदर भी कुछ ये रेड कलर का है, ठीक है, ये अंदर भी रेड कलर का है। तो ये जो ग्रेइश है ना बच्चों, ये जो ग्रेइश कवरिंग है, इसको हम बोलते हैं पेरिकार्डियम। क्या बोलते हैं? पेरिकार्डियम। पेरी मतलब होता है अराउंड, कार्डियम मतलब होता है हार्ट। क्या होता है? पेरी मतलब अराउंड, कार्डियम मतलब होता है हार्ट। ऐसे हमने प्लूरल मेम्ब्रेन्स पढ़ा था, किसके अराउंड पढ़ा था? लंग्स के अराउंड। क्या पढ़ा था? प्लूरल मेम्ब्रेन्स के बारे में पढ़ा था। तो अभी हमने क्या पढ़ा बच्चे? पेरिकार्डियम। मेरे साथ साथ सब बोलेंगे। सबसे बाहर क्या है? पेरिकार्डियम। बीच में ये जो पिंकिश दिख रहा है, जो बीच में ये पिंकिश दिख रहा है, इसको हम बोलते हैं मायोकार्डियम। कार्डियम मतलब होता है लेयर काइंड ऑफ, ठीक है, हार्ट से रिलेटेड जो है उसको हम बोल रहे हैं कार्डियम, उसको हमने बोला मायोकार्डियम। फिर सबसे अंदर ये जो रेडिश सा जो कवरिंग दिख रहा है, ठीक है, इसको हम क्या बोलते हैं बच्चों? एंडोकार्डियम। क्या बोलते हैं इसको? एंडोकार्डियम। इसको एक बारी मैं मूव कर देता हूँ। ये जो रेडिश है इसको हम बोलते हैं एंडोकार्डियम। तो ये तीन, तीन लेयर याद रखना है। क्या क्या? सबसे बाहर है पेरिकार्डियम, बीच में क्या है मायोकार्डियम, अंदर क्या है एंडोकार्डियम। मेरे साथ बोलो, पेरिकार्डियम, मायोकार्डियम, एंडोकार्डियम। तो तीन कवरिंग है, ये सीधा सीधा पूछा जाता है, ठीक है। तो ये मीडियास्टिनम देख लिया। फिर उसके बाद कवरिंग ऑफ हार्ट बोला जाता है, ठीक है, कंगरी, कवरिंग ऑफ हार्ट बोला जाता है कि कवरिंग ऑफ हार्ट क्या है। सबसे पहला पेरिकार्डियम। हेलो श्री, श्रेयास कैसे हैं आप? हेलो मुस्कान कैसे हो? पेरिकार्डियम।
दूसरा मायोकार्डियम, तीसरा एंडोकार्डियम, तीसरा एंडोकार्डियम। तो टोटल तीन लेयर हुई, ठीक है। तो ये जो पेरिकार्डियम है ये दो टाइप, दो लेयर में डिवाइड होता है, ठीक है। ये भी दो, दो लेयर होती है, आउटर और इनर। जैसे हमने लंग्स में देखा था सेम, आउटर और इनर। जो पेरिकार्डियम का जो आउटर लेयर है उसको हम बोलते हैं पेराइटल। पेराइटल मतलब बाहर वाला होता है, पेराइटल पेरिकार्डियम। और जो अंदर वाला है इसको हम बोलते हैं विसरल पेरिकार्डियम। क्या बोला जाता है? विसरल मतलब होता है कोई भी ऑर्गन रिलेटेड या फिर कोई भी विसरा, उसके रिलेटेड कोई भी बात होती है तो उसको हम बोले जाते हैं विसरल लगा देते हैं उसके साथ में वर्ड, तो विसरल पेरिकार्डियम। तो अब ये जो पेरिकार्डियम होता है ये किस चीज़ का बना होता है, ठीक है। ये बना होता है sorry made up of white fibrous connective tissue. अब ये वाइट फाइब्रस कनेक्टिव टिश्यू की शीट से बना होता है। किससे बना होता है? शीट से बना होता है। जब मैंने आपको एपिथेलियम पढ़ाया था तो मैंने आपको ये बताया था। फिर उसके बाद इनके बीच में ना, in between the layers this have एक फ्लूइड होता है, एक फ्लूइड होता है, उसका नाम क्या होता है? पेरिकार्डियल फ्लूइड। पेरिकार्डियल फ्लूइड होता है। अब ये पेरिकार्डियल फ्लूइड का ना फंक्शन पूछा जाता है, ये फ्लूइड है, पेरिकार्डियल फ्लूइड है, इसका फंक्शन पूछा जाता है। तो पेरिकार्डियल फ्लूइड का फंक्शन देखो, पेरिकार्डियल फ्लूइड का फंक्शन देखो। सबसे पहले तो देखो, जब हमने लंग्स पढ़ा था तो उसके बीच में क्या था? हेलो प्रमोद, कैसे हो आप? जब हम बात करते हैं, हमने पेरिकार्डियल फ्लूइड तो छोड़ो, हमने किसके बारे में पढ़ा था? प्लूरल फ्लूइड के बारे में। तो प्लूरल फ्लूइड का क्या था? ऐसा बीच में फ्रिक्शन को कम करना, शोक को एब्जॉर्ब करना, मतलब बचा के रखना। तो क्या होता है? Reduce friction, shock absorption, friction कम करना, शॉक को एब्जॉर्ब करना, साथ में मॉइस्ट सरफेस प्रोवाइड करना ताकि ड्राई ना हो, ठीक है, मॉइस्ट सरफेस प्रोवाइड करना, ये सारा काम है। और साथ में मतलब आप देखो पूरा जो ओवरऑल बेस्ड है, ओवरऑल अगर बोलें तो प्रोटेक्शन का भी काम है। अगर आप ओवरऑल बात करें तो प्रोटेक्शन का भी काम है। तो एक क्लियर तो आपकी क्लियर हो गई पेरिकार्डियम, एक लेयर आपकी क्लियर हो गई पेरिकार्डियम। पेरिकार्डियम क्या आपने क्या क्या देखा? आउटर क्या है, इनर क्या है, किस चीज़ से बना होता है, फिर उसके बीच में कौन सा फ्लूइड होता है, फिर उसका फंक्शन क्या रहता है। और ये मैंने आपको स्पेस दिखा दिया, ये क्या होता है, ये जो स्पेस है इसको हम बोलते हैं मीडियास्टाइनम। इसको हम क्या बोलते हैं? मीडियास्टाइनम। अगर यहाँ तक किसी को कोई भी डाउट है तो चैट बॉक्स में लिखो, नहीं तो फिर आगे बढ़ते हैं, ठीक है। अगर यहाँ तक किसी को भी डाउट है तो बता दो, नहीं तो फिर आगे बढ़ते हैं, ठीक है।
अब अगर हम बात करते हैं ह्यूमंस के अंदर, अगर बात करते हैं तो देखो चार चेम्बर, ये एनसीईआरटी का डायग्राम है, ठीक है। तो एक चेम्बर तो ये हो गया, दूसरा चेम्बर ये हो गया, तीसरा चेम्बर ये हुआ और चौथा चेम्बर ये हुआ। तो टोटल कितने चेम्बर हुए? चार चेम्बर हुए। कितने चेम्बर हुए? चार चेम्बर हुए। तो ये डायग्राम ना हम बार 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 देखेंगे, पीछे कर करके हम स्लाइड्स को पीछे कर करके हम बार बार डायग्राम देखेंगे क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो अभी यहाँ पे मैं कुछ चीज़ें ऐड कर देता हूँ, ठीक है। इसमें क्या होती हैं, ह्यूमंस हैव फोर चेम्बर हार्ट। अगर किसी को भी फॉन्ट में नज़र नहीं आ रहा है, कुछ भी दिक्कत आ रही है तो वो मेरे को बता सकता है, मैं उसको थोड़ा सा बड़ा कर दूँगा, ठीक है। तो ह्यूमंस के अंदर कितने चेम्बर हार्ट होता है? चार चेम्बर हार्ट होता है। ये हमने कल ही पढ़ा था कि जब टाइप्स ऑफ हार्ट वगैरह के अंदर पढ़ा था तो हमने ये सब पढ़ लिया था। तो इसके बारे में ना दो चीज़ें और मैं बताता हूँ। हार्ट से रिलेटेड कोई भी वर्ड आता है तो कोरोनरी वर्ड यूज़ करते हैं। क्या वर्ड यूज़ करते हैं? कोरोनरी। मेरे साथ बोलो, कौन सा वर्ड यूज़ करते हैं? कोरोनरी। तो अब स्पेलिंग देखो, तो दो चीज़ें होती हैं, एक होता है कोरोनरी ग्रूव, ठीक है। अब ये जो कोरोनरी ग्रूव होता है ये प्रेजेंट होता है बिटवीन एट्रियाज एंड वेंट्रिकल्स। किस किस के बीच में? एट्रियाज। एट्रियाज को आर्टरी के साथ कंफ्यूज मत करना, इसके बीच में एट्रियाज एंड वेंट्रिकल्स। तो एट्रिया एंड वेंट्रिकल, ठीक है, एट्रिया और वेंट्रिकल के बीच में ये होता है, क्या होता है? कोरोनरी ग्रूव। दूसरा एक कंसेप्ट आता है कोरोनरी साइनस। साइनस मतलब होता है ओपनिंग। साइनस मतलब क्या होता है? ओपनिंग होता है। तो जो कोरोनरी साइनस है कुछ नहीं है, it is the opening through which blood returns to the coronary circulation, ठीक है। सिंपल सा मतलब कोरोनरी सर्कुलेशन हो रहा है। अब वो जो कोरोनरी सर्कुलेशन का जो ब्लड है वो वापस भी तो आना चाहिए, हार्ट के अंदर ही आना चाहिए। तो अलग से क्या हुआ है, ये कोरोनरी साइनस नाम का एक ओपनिंग बना दिया, राइट एट्रियम के अंदर होता है। कहाँ पे होता है? राइट एट्रियम या कोरोनरी ग्रूव के अंदर होता है, जहाँ से राइट एट्रियम में ब्लड आता है, ठीक है। एक छोटा सा छेद बना दिया राइट एट्रियम के अंदर जाने के लिए, जहाँ से ब्लड वापस आ सकता है। तो अब ये देखो, ये क्या है, is the opening through which blood from coronary circulation, blood from coronary circulation returns to right atrium, returns to returns to right एट्रियम। इतना याद रखना बस, इससे ज़्यादा कुछ नहीं है, ठीक है। नॉर्मल पूछा जाएगा कोरोनरी ग्रूव क्या है, तो ये दो बीच में होता है, कोरोनरी साइनस क्या है, तो ये आपको पता लग गया, ठीक है। तो एपिकार्डियम के बारे में हम आपको बता चुके थे। अब हम आगे बढ़ते हैं हार्ट वॉल के अंदर दूसरा क्या, कौन सा वॉल हमारा बचता है, दूसरा वॉल पढ़ते हैं हम मायोकार्डियम के बारे में। मायोकार्डियम, मायोकार्डियम किस चीज़ का बना होगा बच्चों? मायो मतलब क्या होता है? मसल। कार्डियम मतलब क्या होता है? हार्ट से रिलेटेड। तो मायोकार्डियम क्या रहेगा बच्चों? मायोकार्डियम रहेगा made up of, made up of cardiac muscle. अब कार्डियक मसल्स के बारे में कब पढ़ाया था? जब मैंने एपिथेलियल टिश्यू पढ़ाया था तो तीनों मसल्स के बीच में डिफरेंस बताया था, स्केलेटल, स्मूथ, कार्डियक। कार्डियक क्या होती है? इनवॉलेंट्री होती है, रिफ्रैक्टरी पीरियड ज़्यादा होता है, इंटरकैलेटेड डिस्क होता है, लाइट बैंड्स प्रेजेंट होते हैं। लाइट बैंड्स मतलब जो स्ट्रिएशंस होती हैं वो थोड़ी हल्की होती हैं, वो प्रेजेंट होती हैं यहाँ पे, कोई टेपरिंग वगैरह कुछ नहीं होता है। तो ये सारी चीज़ें होती हैं। बट एक चीज़ याद रखना, ये जो मायोकार्डियम होती है ये थिकेस्ट होती है लेफ्ट वेंट्रिकल के अंदर। ये जो होती है थिकेस्ट होती है in left ventricle. Chat box में लिखो कहाँ होता है थिकेस्ट, कहाँ होती है? लेफ्ट वेंट्रिकल के अंदर। जल्दी से चैट बॉक्स में लिख के बताओ, ठीक है, कहाँ होती है? लेफ्ट वेंट्रिकल के अंदर। अब लेफ्ट वेंट्रिकल के अंदर क्यों होती है? Because this pumps blood to your systemic circulation. क्योंकि जो आपके सिस्टमिक सर्कुलेशन है उस पूरे का जो ब्लड सप्लाई करना है वो किसको करना है? लेफ्ट वेंट्रिकल को। राइट वेंट्रिकल को किसको सप्लाई करना है? सिर्फ लंग्स को। अगर सिर्फ लंग्स को करना है तो सोचो ना बच्चे, एक पूरी बॉडी है, पूरी बॉडी, मेरा सर है, मेरा हाथ है, हर जगह पंप करना है। आपकी जो मोटर है जिसको दूर दूर तक काम करना है तो उसको ज़्यादा फोर्स लगाना पड़ेगा, ज़्यादा मेहनत करना पड़ेगा। इसीलिए क्या हुआ, वो मोटा हो गया है, वहाँ पे स्मूथ मसल मोटा हो गया है, बट जो आपका राइट वेंट्रिकल था वहाँ पे पतला रहेगा। देखो यहाँ पे देखो आप, अगर आप देखोगे लेफ्ट वेंट्रिकल तो ये इतना चौड़ा है, सॉरी मैं यहाँ ये आपको इस वाले कलर से दिखाता हूँ, ये देखो इतना चौड़ा है। बट अगर आप यहीं पे राइट वेंट्रिकल की बात करें तो ये बहुत पतला सा है। ये देखो, ये थिकनेस देख रहे हो, ये थिकनेस देख रहे हो, यहाँ वाली थिकनेस देखो कितनी ज़्यादा थिकनेस है, यहाँ पे देखो कितनी पतली सी थिकनेस है। थिकनेस में डिफरेंस देख रहे हो, यहाँ पे और यहाँ डिफरेंस देखो, नज़र आ रहा है ना डिफरेंस। यही आपको समझना है कि लेफ्ट वेंट्रिकल के अंदर ज़्यादा क्यों है बच्चों, क्योंकि उसको ज़्यादा काम करना है, सिंपल सी बात है। ज़्यादा काम करोगे तो ज़्यादा आपको मेहनत लगेगा। चलो इतना समझ आया है तो आगे देखते हैं एंडोकार्डियम के बारे में। किसके बारे में? एंडोकार्डियम के बारे में देखते हैं। तीसरा होता है हमारा एंडोकार्डियम, ठीक है। एंडोकार्डियम जो है एक्चुअली जो हार्ट है मॉडिफाइड ब्लड वेसल है, जो हार्ट है वो मॉडिफाइड ब्लड वेसल है। तो जो सबसे अंदर वाला जो होगा ब्लड वेसल के अंदर किसका बना होता था? स्ट्रेटिफाइड, वो sorry squamous, simple squamous epithelium.
या फिर टेसिलेटेड एपिथेलियम या फिर टेसिलेटेड एपिथेलियम का बना होता है। तो ये सिंपल सा कंसेप्ट है कि किस चीज़ का बना होगा, ठीक है। तो इसके अंदर ना बहुत सारी, जैसे आप जब आप हार्ट के बारे में देखोगे तो यहाँ पे एक्स्ट्रा नोट में देखो, हार्ट वॉल के अंदर ही आप नोट करके देखो, हार्ट वॉल के अंदर ये आप नोट करके देखो, तो नोट करके देखो कि जो आपका जो हार्ट है, ये जो आर्टरिया है, जो ये आपका एट्रिया है, ठीक है, इसके अंदर बहुत सारे कुछ, ये जैसे एट्रिया, ये वाला जो एट्रिया है आपका, रुको, अगर आप बात करें ये एट्रिया की बात करें, ठीक है, लेफ्ट एट्रिया में यहाँ पे बहुत सारी ऐसे ना प्रोजेक्शंस होती हैं, ऐसे बहुत सारी इरेगुलर प्रोजेक्शंस होती है जो कि यहाँ पे ढंग से दिख नहीं रही हैं, तो उसको हम कुछ बोलते हैं, उसका नाम आपको पता होना चाहिए, ठीक है। उसको हम बोलते हैं मस्क्यूलाए, मस्क्यूलाए क्योंकि मसल्स होती है, पैक्टिनेटी, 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 पैक्टिनेटी मतलब होता है कॉम्ब लाइक, पैक्टिनेटी मतलब पैक्टिन मतलब होता है कॉम्ब लाइक, ठीक है, कॉम्ब लाइक होता है, और ये मसल जैसा प्रोजेक्शन है इसीलिए। तो अब मस्कुलर पैक्टिनेटी क्या है? Irregular projections from atrial wall. जो इरेगुलर प्रोजेक्शंस है एट्रियल वॉल से है, उसको क्या बोला जाता है? मस्कुल सॉरी मस्कुलर पैक्टिनेटी। ऐसी कुछ वेंट्रिकल्स में भी होगा। वेंट्रिकल्स, वेंट्रिकल्स में जो होता है इसको बोलते हैं ट्रैबिक्यूले कार्ने, ट्रैबिक्यूले कार्ने, ट्रैबिक्यूले कार्ने, या फिर ट्रैबिक्यूले कार्ने के साथ में कॉल्यूमने कार्ने भी बोल दिया जाता है, कॉल्यूमने कार्ने, ठीक है, कॉल्यूमने कार्ने भी अब बोल, बोल दिया जाता है। और ये कहाँ पे होता है? Irregular projection from ventricular wall, ventricular wall, ठीक है। तो यहाँ इस स्लाइड में आपने चार चीज़ें देखी, क्या? मायोकार्डियम के बारे में, एंडोकार्डियम के बारे में, फिर मस्कुलर पैक्टिनेटी के बारे में, ट्रैबिकुलर कार्ने या फिर कॉल्यूमने कार्ने के बारे में। तो ये आपने चार चीज़ें देखी हैं। चलो फिर और चीज़ें देखते हैं। अगर यहाँ तक किसी को कोई दिक्कत है तो बताओ, क्योंकि हम ना थोड़ा सा अभी कंसेप्चुअल ज़्यादा चल रहे हैं कि मतलब ऐसा कुछ होता है, कुछ ऐसे स्ट्रक्चर्स होते हैं जिनका नाम क्या होता है, क्योंकि वो नाम स्ट्रक्चर्स वगैरह याद करने बहुत डिफिकल्ट होते हैं, इसलिए मैं बहुत स्लो लेके इसको पढ़ा रहा हूँ ताकि आपको ईजीली याद हो जाए मेरे साथ बोल बोल के, ठीक है। फिर उसके बाद क्या होता है बच्चों, पैपिलरी मसल होता है, एक होता है पैपिलरी मसल। अब कुछ नहीं है, ये नाम दिया गया है बस, ठीक है, है तो मसल ही, कार्डियक मसल ही है, बट एक स्पेशल जगह है, इसीलिए इसका नाम दे दिया गया है पैपिलरी मसल। तो आप इसको पैपिलरी मसल को क्या बोलोगे बच्चों? These are the bundles of muscle fibre, present in the ventricular wall, in the ventricular wall. अब ये वेंट्रिकुलर वॉल के अंदर जो bundle of muscle fibres present है उसको हमने क्या बोल दिया, पैपिलरी मसल्स। अब देखो एक चीज़ बताता हूँ, सपोज ये हार्ट है, ये सपोज आपका हार्ट है, ठीक है, ऊपर क्या होता है, एट्रिया होता है, नीचे क्या होता है, वेंट्रिकल होता है। तो ये जो बीच वाला जो होगा, एट्रिया और वेंट्रिकल के बीच में होगा, इसको हम क्या बोलेंगे, एट्रियो वेंट्रिकुलर सेप्टम। इसको हम क्या बोलेंगे, एट्रियो वेंट्रिकुलर सेप्टम, ठीक है। और जो बिटवीन, जो बिटवीन एट्रिया एट्रिया होगा, बिटवीन वेंट्रिकल वेंट्रिकल होगा, इसको हम बोलेंगे इंटर एट्रियल सेप्टम, इसको हम बोलेंगे इंटर वेंट्रिकुलर सेप्टम। इतना हमें पढ़ना होता है कि सेप्टम्स तीन होते हैं, आपको वो नाम याद होने चाहिए। तो यहाँ पे आप लिख लो सेप्टम्स, ठीक है। सेप्टम मतलब होता है पार्टीशन, सेप्टम मतलब होता है पार्टीशन जो कराता है, पार्टीशन जो कराता है उसको क्या बोलते हैं, सेप्टम। तो तीन टाइप के होते हैं, atrio ventricle, between atrias and ventricle, दूसरा इंटरवेंट्रिकुलर, तीसरा इंटर एट्रियल। अभी यहाँ मैंने ये सेप्टम्स क्यों पढ़ा है वो मैं आपको बताता हूँ। अगर यहाँ तक किसी को कोई डाउट है तो बताओ, नहीं तो फिर आगे देखते हैं, ठीक है। अगर पेटेंट फोरामेन से पहले हम देखते हैं कि ये सेप्टम के अंदर देख लेते हैं। देखो यहाँ पे स्लाइड ऐड कर लेते हैं। तो ये जो right and left inter sorry atrioventricle atrioventricular septa या फिर septum, left inter atrioventricular septum have a valve, ठीक है, हैव अ वॉल्व। अब इस वॉल्व का नाम पता होना चाहिए। देखो राइट साइड जो है ना, राइट साइड जो सोचो आप मेजर पोर्शन है, राइट साइड आपकी बॉडी का मेजर मेजर पोर्शन है, तो राइट साइड कितने वॉल्व है, ट्राइकस्पिड वॉल्व। कैसा वॉल्व है, ट्राइकस्पिड वॉल्व। मैंने बस ऐसे याद रखने के लिए किया था, ठीक है। तो यहाँ पे राइट में जो होता है, यहाँ होता है ट्राइकस्पिड वॉल्व, और जो लेफ्ट साइड होता है यहाँ होता है बाइकस्पिड वॉल्व, या फिर बायकस्पिड वॉल्व के अलावा दूसरा नाम होता है इसका माइट्रल वॉल्व। अब यहाँ पे ना मोदी जी जिंदा नहीं थे हमारे, ठीक है, जब ये डिस्कवरी चल रही थी, मतलब मोदी जी जिंदा थे बट वो साइंटिस्ट है नहीं, तो वो मित्रों मित्रों तो बोलते नहीं, तो इनको पता नहीं था माइट्रा, तो इन्होंने माइट्रल वोल रख दिया। नाम क्या रख दिया? माइट्रल वोल। साइंटिस्ट के नेम पे है वैसे, जैसे मजाक थोड़ा सा मोदी जी करते हैं ना, मित्रों मित्रों मित्रों, तो ये माइट्रल कैसा लग रहा है, मित्रों, ठीक है। आपका मोदी जी का दाहिना हाथ बाइना हाथ, ठीक है, तो मोदी जी का जो बाइना हाथ है वो उनके मित्र हैं, ठीक है। जो लेफ्ट हैंड है वो आपके मित्र हैं। जनरली राइट हैंड जो होता है ज़्यादा होता है, प्रोमिनेंट रहता है, तो वो ट्राइकस्पिड वॉल्व है। ऐसे आप याद रख सकते हैं, जस्ट याद करने के लिए और कुछ नहीं है। मेन आपको ये याद रखना है कहाँ पे कौन सा वॉल्व होता है, डायरेक्ट डायरेक्ट आपसे पूछा गया है, ठीक है। स्टेटमेंट्स में आपसे पूछा जाएगा तो उस टाइम पे आपको ये सब ठीक करना पड़ेगा। उस टाइम पे आप कुछ नहीं कर पाओगे, आप ये नहीं बोल पाओगे कि हमें नहीं पता है, क्योंकि स्टेटमेंट में ना कुछ नहीं करता है। पूरा स्टेटमेंट सही लिखा होगा, बायकस्पिड की जगह ट्राइकस्पिड लिख देगा, ट्राइकस्पिड की जगह बायकस्पिड लिख देगा, कहीं पे माइट्रल वॉल्व का नाम ले दिया जाएगा, तो आपको नहीं पता लगेगा। सिचुएशंस के बारे में आपको समझना है, ठीक है। हेलो इन इनोसेंट गर्ल, कैसे हैं आप? चलो, अगर यहाँ तक किसी को डाउट है तो बताओ, नहीं तो फिर एक कंसेप्ट देख रहे हैं पेटेंट फोरामेन ओवेल। तो सबसे पहले तो हमें पता होना चाहिए कि आ, क्या नाम है, फोरामेन ओवेल है क्या, इसके बारे में हल्की सी स्टोरी जानते हैं, हल्की सी बड़ी बड़ी प्यारी सी जिस्ट है। तो जब एम्ब्रियोलॉजिकली डेवलप हो रहा होता है ना आपका, देखो सपोज यहाँ पे यहाँ पे सिर्फ दो बना रहा हूँ मैं एट्रिया, यहाँ पे हमारे वेंट्रिकल होगा, यहाँ पे कुछ वेंट्रिकल होगा ऐसा, ठीक है। तो अगर हम बात करते हैं एट्रियास के बारे में, ठीक है, तो अगर हम बात करते हैं यहाँ पे एट्रियास के बारे में, तो जब एट्रियास बन रहे थे ना बच्चों, तो ये जो बीच का सेप्टम बन रहा था, इंटर एट्रियल सेप्टम बन रहा था, तो क्या हुआ बच्चों, एक छेद था वहाँ पे, एक छेद था जिसको हमने बोला फोरामेन ओवेल। फोरामेन मतलब होता है बच्चों ओपनिंग, फोरामेन होता है ओपनिंग, ठीक है। तो ये जब डेवलपमेंट हो रही थी एक ओवल शेप्ड ओपनिंग थी, इसलिए हमने इसको बोला पेट फोरामेन ओवेल। तो फोरामेन ओवेल तो पता लग गया। पर क्या होता है बच्चों, जब हमारी डेवलपमेंट हो रही है, दिल का छेद सुना है? किस किस ने दिल का छेद सुना है? जल्दी से चैट बॉक्स में लिख के बताओ मेरे को, किस किस को पता है दिल का छेद क्या होता है, जल्दी लिखो। दिल का छेद कहीं भी, भी सुना हो किसी ने कि दिल दिल के अंदर छेद है किसी के, क्या ऐसा पंचर है क्या उसके अंदर, ऐसा ड्रिल मशीन ने किसी ने छेद कर दिया क्या? ये दिल का छेद क्या है? दिल का छेद यही है बच्चों, पेटेंट फोरामेन ओवेल को दिल का छेद बोला जाता है, ठीक है, कि ये छेद बच गया, इसको क्या बोला जाता है? Patent foramen ovale. Good evening Shreya. तो पेटेंट फोरामेन ओवेल क्या होता है, देखो आप इसके बारे में देखो, मैं बातें लिख रहा हूँ, ठीक है। During embryonic development of interatrial septum, of interatrial septum, ठीक है, during embryonic development of interatrial septum there was one opening known as foramen ovale, जिसको हमने बोला फोरामेन ओवेल, इसको हमने क्या बोला? Foramen ovale.
that closes just before delivery, या फिर जस्ट बिफोर पार्चुरेशन बोल सकते हैं, जस्ट बिफोर या फिर एट मिनट्स अगर आप लिखना चाहो, eight minutes before birth by the at नहीं, by the fibrous tissue under the influence of, under the influence of nitric oxide NO that act as hormone। ठीक है, ये जो नाइट्रिक ऑक्साइड है ये हार्मोन की तरह काम करता है और वहाँ पे हमारा डेली, अ, मतलब डिलीवरी से पहले फोरामेन ओवेल को कम बंद कर देता है। ठीक है, तो ये इंपॉर्टेंट है, आपको नाइट्रिक ऑक्साइड पता होना चाहिए, फोरामेन ओवेल के बारे में पता होना चाहिए। ठीक है, फिर उसके बाद की कहानी क्या होती है, आगे की, आगे की कहानी के लिए हम एक और स्लाइड ऐड कर लेते हैं कि अब जो बीमारी है, बीमारी तो अब आएगी जी, बीमारी तो अब आएगी जब पेटेंट हुआ। ठीक है, पेटेंट भी तो करना है ना हमें, तो एक सेकेंड दीजिए, पेटेंट करा देते हैं अब हम। अब पेटेंट कैसे होगा, आफ्टर क्लोजर, आफ्टर क्लोजर जब बंद हो जाएगा, after closure the structure is known as, the structure is known as fossa ovalis. Fossa ovalis, fossa मतलब होता है काइंड ऑफ गड्ढा टाइप का। ठीक है, तो ये जो फोसा ओवेलिस जो होता है ये होता है राइट साइड डिप्रेशन होता है, ये जो होता है राइट साइड डिप्रेशन होता है, हल्का सा गड्ढा टाइप का होता है राइट साइड में, that is your fossa fossa ovalis. But, but sometimes the foramen ovale, foramen ovale fails to close, that condition is known as, that, that condition is known as, क्या बोला जाएगा जो ऊपर लिखा हुआ है, P F O, P F O, patent foramen ovale, P F O। ठीक है, and these baby suffer from, suffer from cyanosis, cyanosis क्योंकि मिक्सिंग ऑफ ब्लड होगा। देखो राइट और लेफ्ट एट्रियम अलग अलग काम करता है, एक के अंदर ऑक्सीजनेटेड ब्लड रहता है, एक के अंदर डीऑक्सीजनेटेड ब्लड रहता है। ठीक है, जो राइट वाला होता है उसमें क्या होता है, डीऑक्सीजनेटेड ब्लड होता है, जो लेफ्ट वाला होता है उसके अंदर क्या होता है, ऑक्सीजनेटेड ब्लड आता है। ठीक है, तो अब ये मिक्सिंग ऑफ ब्लड हो जाएगा, तो जो बच्चा होगा उसका ढंग से डिलीवरी हो भी जाएगा तो भी उसका ब्लड जो है ढंग से डिलीवर नहीं हो रहा होगा हार्ट के अंदर, तो क्या होगा बच्चे को क्या होगा, साइनोसिस हो जाएगा।
या फिर बोलते हैं बच्चों ब्लू बेबी सिंड्रोम, क्योंकि बच्चों उसका जो स्किन कलर जो होगा ना ब्लू पड़ने लग जाएगा, तो इसको हम बोल देते हैं ब्लू बेबी सिंड्रोम। बहुत सिंपल सा कंसेप्ट है ब्लू बेबी सिंड्रोम का, ठीक है। अगर यहाँ तक किसी को कोई डाउट है तो जल्दी से चैट बॉक्स में लिख दो, नहीं तो हम आगे बात करते हैं। जिस जिसको अभी तक वीडियो पसंद आ रहा है वीडियो को लाइक कर दो, ठीक है। मेरे को ये लाइक देख के ना बड़ा मज़ा आता है, लाइक बढ़ा दो मेरे, ठीक है। जितने भी अभी लाइक हैं वो ऐसा ऊपर हो जाने चाहिए। कौन कौन बच्चा है ऐसा जो लाइक नहीं कर रहा है यहाँ पे? कौन कौन ऐसा गंदा बच्चा है जो लाइक नहीं कर रहा है? लाइक कर दिया करो यार, मेरे को बहुत अच्छा लगता है। मैं चेक करता हूँ आपके कमेंट्स के साथ साथ ना लाइक भी चेक कर लेता हूँ कि अगर आपको बुरा लग रहा है, अच्छा लग रहा है, तो पता चल जाता है मेरे को। चलो कोई डाउट है तो बताओ, नहीं तो फिर हम पढ़ेंगे किसके बारे में, पेटेंट डक्टस आर्टेरियोसस के बारे में, ठीक है। चलो, क्योंकि देखो यार मेरे को भी मोटिवेशन की ज़रूरत होती है। देखो मैं बीमारी के अंदर भी आपको आके पढ़ा रहा हूँ, अभी भी मेरा फीवर 9900 के आसपास था तो भी मैं आपको पढ़ा रहा हूँ। तो मैं चाहता हूँ कि आप लोग भी मतलब वैसा ही रिस्पॉन्ड दें जैसा मैं अपने एफर्ट्स डाल रहा हूँ। दो दिन मेरे से नहीं हिला गया बेड से, मैं नहीं ले पाया आपकी क्लास, नहीं तो मैं वो भी ले लेता आपकी क्लास, जब भी लेता मैं, ठीक है। मैं ऐसा नहीं था कि मैं आप लोगों की क्लासेस ना लूँ, बट स्टिल मेरे को अच्छा लगता है, ठीक है। चलो फिर आप पढ़ते हैं पेटेंट डक्टस आर्टेरियोसस के बारे में। तो डक्टस आर्टेरियोसस आपको पता होना चाहिए। तो डक्टस आर्टेरियोसस शुरू में क्या होता है, जो सिस्टमिक आर्टरी जो आपकी एओटा होती है और जो पल्मोनरी जो आर्टरी होती है, उन दोनों के बीच में ना एक कनेक्शन होता है। शुरू में एक कनेक्शन होता है, तो उसको बोलते हैं हम एक डक्टस आर्टेरियोसस या फिर डक्ट ऑफ बोटानी, ठीक है। तो अभी मैं आपको लिखता हूँ तो आपको समझ आएगी चीज़ें, ठीक है। During, during embryonic, during embryonic condition systemic artery that is आपकी एओटा, क्योंकि वहाँ सिस्टमिक Circulation को कौन लेके जा रहा है, एओटा लेके जाता है। लेफ्ट वेंट्रिकल से कौन निकलता है, एओटा निकलता है। During embryonic condition systemic artery and pulmonary artery are connected by, क्योंकि देखो लंग्स तो काम कर नहीं रहे होते ना, तो इसलिए इन दोनों को जुड़ने की ज़रूरत थी, तो connected by ductus arteriosus, ductus arteriosus, ductus arteriosus से जुड़ा रहता है, या फिर बोटानी बोलते हैं, बोटानी, बोटाली सॉरी, डक्टस आर्टेरियोसस या फिर डक्टस, डक्टस बोटाली, ठीक है। तो जस्ट 8 मिनट, ये भी 8 minute before parturition, before parturition this is close by Fibrous tissue, fib, uh, sorry, fibrous tissue under the influence of, किसके इन्फ्लुएंस में? Under the influence of nitric oxide. जो नाइट्रिक ऑक्साइड है उसके इन्फ्लुएंस में ये क्लोजर हो जाता है एंड फॉर्म्स लिगामेंटम आर्टेरियोसस। क्या बनाता है? लिगामेंटम, लिगामेंटम आर्टेरियोसस। वहाँ पे क्या बन रहा था? वहाँ पे क्या बन रहा था बच्चों, जल्दी बताओ। फोसा बन रहा था, कोई फोसा बन रहा था, उसका क्या नाम था? फोसा ओवेलिस। ठीक है, उसका क्या नाम था? Fossa ovalis. And same sometimes this fails to close, that condition is known as patent ductus arteriosus. Patent ductus arteriosus या फिर पीडीए उसको बोल दिया जाता है। उस कंडीशन को क्या बोल दिया जाता है? पीडीए या फिर पेटेंट डक्टस आर्टेरियोसस। अगर किसी को कोई डाउट है तो जल्दी से बताओ, ठीक है। हेलो कमलेश, कैसे हो? ये बहुत सिंपल कंसेप्ट था, ठीक है। एंड ये जो होंगे ना, these patients also suffers from cyanosis. तो ये जो पेशेंट होते हैं ये भी साइनोसिस के शिकार हो जाते हैं, ना चाहते हुए भी हर चीज़ सब सही होती है, बट जो नाइट्रिक ऑक्साइड की कमी की वजह से हमारे बच्चे शिकार बन जाते हैं साइनोसिस का। तो इस चीज़ का ध्यान रखना होता है। दिल के छेद को हमें बचाना होता है, उसको भर देते हैं हम, उसको ठीक कर देते हैं अगर ठीक कर सकते हैं, तो ये सारी चीज़ें होती हैं, ठीक है। तो अब देखो स्ट्रक्चर अगर कंटिन्यू हमें करना है तो हम कुछ चीज़ देखते हैं। यहाँ पे देख रहे हो, सॉरी ये ब्लू कलर की जगह मैं आपको अच्छे से दिखाता हूँ थोड़ा। ये देखो एक दो तीन, और यहाँ पे एक दो एक दो तीन। तो लेफ्ट साइड में कितने दिख रहे हैं? दो। राइट साइड में कितने दिख रहे हैं? तीन। यहाँ पे राइट साइड में कितना बताया था? ट्राइकस्पिड। लेफ्ट साइड में क्या बताया था? बाइकस्पिड। तो एक दो एक दो तीन, तो ये याद रखना है, ठीक है। तो एनसीईआरटी के अंदर सब दिखा रखा है, जो आपको लिखा हुआ है वो सब आपको दिखा रखा है। चलो इसके बारे में देखते हैं हम, ठीक है। ये जो बाहर निकल रही होती है ना, इनको हम पैपिलरी मसल ही बोलते हैं। इसको क्या बोलते हैं? पैपिलरी मसल बोलते हैं, ठीक है। तो अब देखो कुछ टर्म लिखवा रहा हूँ, सॉरी कुछ टर्म लिखवा रहा हूँ, वो देखो। The apex of, the apex of bicuspid, bicuspid and tricuspid valves are connected, are connected with, ये जो नीचे मसल थी उनका नाम क्या था? पैपिलरी मसल्स। क्या नाम था? Papillary muscle. These are connected with papillary muscles through Elastic fibrous, elastic fibrous या फिर इलास्टिक कॉर्ड्स, इलास्टिक कॉर्ड्स कौन सी होगी? वाइट फाइब्रस कॉर्ड्स होंगी। White fibrous elastic cords like structure called as cord है तो इसको हम बोलेंगे कॉर्डे टेंडिने। क्या बोलते हैं? टेंडिने, कॉर्डे टेंडिने बोल दिया जाता है इसको, कॉर्डे टेंडिने बोल दिया जाता है। तो ये जो होती हैं प्रेजेंट होती है इन वेंट्रिकल्स। कहाँ पे प्रेजेंट होती है? वेंट्रिकल्स के अंदर प्रेजेंट होती है। ठीक है, तो आपसे पूछा जाता है नंबर ऑफ पेपिलरी मसल, ठीक है, M U S C L E, ठीक है। तो ये जो, आ, जो आपकी लेफ्ट साइड की पूछी जाएगी तो कितनी होगी? दो। राइट साइड कितनी होगी? तीन। दो क्यों होगी? बाइकस्पिड होता है, ठीक है, और तीन क्यों होगी? ट्राइकस्पिड होता है। ये सिंपल सा छोटा सा कंसेप्ट है कि आपसे क्यों होगा, ये सब पूछा जाता है। अगर यहाँ तक किसी को भी कोई भी डाउट है तो मेरे को बताओ, जल्दी से बताओ बच्चों, कौन सा फोसा बनता है? फोसा कौन सा बनता है जब फोरामेन ओवेल बंद होता है? ठीक है, जल्दी से बताओ। और ये बताओ कि माइट्रल वॉल्व किसका नाम है? ये दो क्वेश्चन है आपके लिए, माइट्रल वॉल्व किसका नाम है और कौन सा फोसा बनता है? जल्दी से अभी चैट बॉक्स में मेरे को लिख के बताओ, मैं अभी चैट बॉक्स ही देख रहा हूँ। सर डक्टस आर्टेरियोसस, बच्चे दोनों दोनों डिफरेंट हैं, दोनों के दोनों डिफरेंट हैं। अब दोनों के दोनों कैसे डिफरेंट हैं? देखो जो डक्टस आर्टेरियोसस है बच्चे वो किस किस के बीच में है? देखो यहाँ देखो, डक्टस आर्टेरियोसस किस किस के बीच में है? Systemic artery and pulmonary artery के बीच में, ठीक है, ये है डक्टस आर्टेरियोसस। और जो फोरामेन ओवेल है बच्चों वो किस किस के बीच में है? इंटर एट्रियल सेप्टम के अंदर है, दो एट्रियाज के बीच में, इसीलिए यहाँ पे फोरामेन ओवेल बोला गया है उसको ductus arteriosus. But condition kind of थोड़ी सी सेम है, आपको मेन यहाँ पे लिगामेंटम याद रखना है, लिगामेंटम आर्टेरियोसस बनता है, यहाँ पे फोसा ओवेलिस बनता है। गुड इवनिंग बैट ईमान, कैसे हैं आप? गुड इवनिंग। ठीक है, तो फिर यहाँ पे फोस पेटेंट फोरामेन ओवेल हो गया, यहाँ पे आपका पेटेंट डक्टस आर्टेरियोसस हो गया। ये आपका कंसेप्ट होता है, ये जो आपको पता होना चाहिए। और साइनोसिस दोनों जगह होगा क्योंकि बच्चों इंटरमिक्सिंग ऑफ ब्लड रहता है। यहाँ तक किसी को डाउट है तो बताओ। यहाँ कॉर्डे टेंडिने हो गया और आपका मसल्स हो गया। फिर उसके बाद मैं रोज़ की रोज़ आपको बताया जा रहा हूँ कुछ बात जो कि आपको शायद समझ आए या ना आए, ठीक है, बट मेरा काम है आपको समझाना, प्रॉपर तरीके से गाइड करना, जो कि मैं आपको करके रहूँगा, ठीक है। डेली आप कहोगे कि डेली क्लास के बीच में ये ले आते हो, ठीक है, आके हमें ज्ञान बांट देते हो, ऐसा नहीं है बच्चों, आपके भले के लिए है जो कि मैं आपको पढ़ा रहा हूँ, आपके भले के लिए। इस चीज़ को समझिए, अच्छे से यूटिलाइज़ कीजिए चीज़ों को। देखो अभी इस वक्त जो ज़रूरत है, सबसे ज़्यादा ज़रूरत है, वो अनअकैडमी जो है branded notes, Unacademy branded notes मतलब अनअकैडमी ने डेवलप किए हैं नोट्स, वो हैं जो कि देखो हम जैसे बेस्ट रैंकर्स ने, जो बहुत अच्छे अच्छे रैंकर्स हैं, उन्होंने आइडेंटिफाई करा है, बिल्कुल चेक करा है, थोरोली पढ़ा है, उसको रिव्यू करा है। और जो दो बेस्ट फैकल्टीज़ हैं कोटा की, मुंबई की, इंडिया के अंदर जितना आप सोच सकते हो ना, बेस्ट जो फैकल्टीज़ हैं उन्होंने ये डिज़ाइन करे, अपने हाथों से खुद लिखे हैं, ठीक है, प्रिंटेड नोट्स हैं और आपको कहीं पे भी आपको अवेलेबल मिल सकते हैं, आपके फ़ोन पे, टैबलेट पे। जो बच्चे आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन लेते हैं ना, जो आपको आइकॉनिक लेते हैं, आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन लेते हैं, उनको ऑफलाइन मिलते हैं ये, ठीक है, उनके घर पे डिलीवर होता है। तो आगे बताता हूँ कि आगे क्या कंसेप्ट है उसका, ठीक है। तो देखो जो आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन वाले होते हैं बच्चों, उन लोगों को तो घर पे डिलीवर होंगे, उनके घर पे डिलीवर हो जाएंगे नोट्स। तो मैं आपको सही बताऊं, नोट्स की बहुत ज़्यादा कीमत होती है। मेरे पास आज भी मेरे आ, कुछ नोट्स रखे हैं, ठीक है, घर पे आराम से संभाल के रखे हैं, यहाँ पे तो नहीं है ऑब्वियसली, घर पे मेरे पास अभी भी बंडल रखा हुआ है पूरे नोट्स का, ठीक है। और जो भी प्लस लर्नर होंगे उन बच्चों को बच्चों इन ऐप नोट्स मिलेंगे, जो ऐप है उसी के अंदर नोट्स मिलेंगे, ठीक है, उनको कोई प्रिंटेड नोट्स नहीं मिलेंगे। बट ये वैलिड किस किस चीज़ के लिए, कौन कौन सा प्लान लोगे तो आपको मिल जाएगा। तो मैं बता रहा हूँ, अगर आप ट्वेल्थ क्लास में हो या फिर आप इलेवेंथ क्लास में हो, अगर आप ऑफलाइन का सोच रहे हो कि भैया अभी कॉलेज खुल जाए, वो कॉलेज खुल जाए कह रहा हूँ, लॉकडाउन खुल जाए प्रॉपर तरीके से, परमिशंस मिल जाए, ऑफलाइन में हम जाके पढ़ लेंगे। बच्चे ये तो मेरे को बहुत मुश्किल लग रहा है आने वाले कम से कम एक साल तो, ठीक है, ऑनलाइन ही निकल जाना है। तो बारह महीने, अठारह महीने, चौबीस महीने का आप सब्सक्रिप्शन ले सकते हैं, ठीक है, आप सब्सक्रिप्शन ले सकते हैं, उनके ऊपर आपको नोट्स भी मिल रहे हैं और साथ में क्या क्या मिल रहा है। तो मैं पहले आपको बता दूं कि आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन का प्राइस क्या पड़ता है, ठीक है। अगर आप बोलोगे आपको नोट्स मिल रहे हैं और क्या क्या चीज़ें मिलेंगी वो सारा मैं आपको बता रहा हूँ। तो प्राइस देखो, प्राइस बहुत कम है बच्चे, पाँच हज़ार रुपये महीना पड़ रहा है। इतना पाँच हज़ार रुपये महीना पड़ेगा, पैंसठ हज़ार रुपये साल का पड़ेगा अगर आप एक साल का लेते हैं तो। अगर आप ट्वेल्थ में, अगर आप दो साल का प्लान लेते हैं तो बच्चों एक लाख रुपए का पड़ता है, जिसमें चार हज़ार रुपये, चार हज़ार दो सौ रुपये आपका महीने का पड़ता है। बट यहाँ पे भी मैं आपको दस परसेंट डिस्काउंट दिला दूंगा। आप यहाँ कोड यूज़ कीजिएगा चिराग टेन, कौन सा यूज़ कीजिएगा, चिराग टेन, तो आपको दस परसेंट डिस्काउंट मिल जाएगा, दस परसेंट डिस्काउंट मिल जाएगा। तो ये जो सिक्सटी फाइव वाला है यहाँ पे आपको साढ़े छः हज़ार का बचत हो जाएगा, यहाँ पे साढ़े छः हज़ार रुपये बच जाएंगे। और ये जो दो साल वाला प्लान है इसमें आपको दस हज़ार बच जाएंगे। अब आप पूछोगे कि सर ऐसा क्या क्या मिल रहा है, आप ऐसा क्या क्या मिल रहा है जो हम ये सब्सक्रिप्शन ले ही ले, ठीक है। तो बच्चों देखो, अगर आप सिर्फ प्लस सब्सक्रिप्शन लेते हो, पहले तो मैं आपको बता दूं कि प्लस सब्सक्रिप्शन के अंदर क्या क्या मिलता है। प्लस सब्सक्रिप्शन डेफिनेटली थोड़ा सस्ता है, बट अगर आप प्लस सब्सक्रिप्शन ले रहे हैं तो भी आपका मैक्सिमम काम हो जाता है, ठीक है। अगर आपको लग रहा है कि आपको आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन चाहिए तो आप आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन की तरफ भी जा सकते हैं। तो अब आपको यहाँ पे क्या क्या मिलेगा मैं आपको बताता हूँ। प्लस सब्सक्रिप्शन के अंदर सबसे पहले तो बच्चे लाइव क्लास है, जो प्लस लाइव क्लासेस होती हैं। देखो फ्री क्लासेस भी चलती हैं जिनको हम बोला हमें हम बोलते हैं स्पेशल क्लास। क्या बोलते हैं? स्पेशल।
क्लास बोलते हैं। तो ये जो होती है फ्री होती है, स्पेशल क्लास जो होती है फ्री होती है अनअकैडमी ऐप पे। अगर आप अनअकैडमी ऐप पे नहीं हैं तो आप ज्वाइन कर लो, ठीक है। रेफरल कोड में आप यूज़ कर लीजिएगा चिराग टेन, सेम कोड रहेगा, ठीक है। तो आप स्पेशल क्लास ज्वाइन कर सकते हो, ठीक है, ये बिल्कुल फ्री रहता है। बट अगर प्लस क्लासेस ज्वाइन करनी है तो ये लाइव क्लासेस आपको मिलती हैं। साथ में क्या मिलता है आपको, लाइव क्लासेस के अंदर स्ट्रक्चर कोर्स होता है। जैसे आप मेरी क्लासेस देख रहे होंगे, ठीक है, तो एक प्रॉपर कोर्स नहीं है, ठीक है। मेरी क्लासेस के अंदर क्या होता है कि मैंने तय कर रखा है कि आपको पढ़ाना है, इतना पोर्शन मेरे को कवर कराना है इतने दिनों में, तो वो मैं आपको कराऊंगा। बट अगर आप प्लस कोर्स के अंदर जाएंगे तो आपको एक पूरा रिटर्न मिलता है, प्रॉपर एक मंथली शेड्यूल मिलता है कि आपको इतना से इतना आपका क्लासेस रहेगा, ऐसे ऐसे आपका पूरा फॉर्मेट रहने वाला है, ऐसे ऐसे आपका फ्यूचर में आपका क्लासेस चलने वाला है। तो ये सारी चीज़ें आपको कहाँ मिलेगी, एक स्ट्रक्चर कोर्स के अंदर मिलेगी। फिर साथ में क्या होगा, जब वीक एंड आएगा या फिर कुछ भी आएगा तो आपके वीकली टेस्ट सीरीज चलते हैं, ठीक है। यहाँ पे काफ़ी सारे बच्चे हैं जो कि ऑलरेडी प्लस सब्सक्रिप्शन पे हैं। देखो सत्रह लाख बच्चों का कंपटीशन है, ठीक है, सत्रह लाख बच्चों का कंपटीशन है, किसी को कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, मेरे को फ़र्क नहीं पड़ रहा है, आपको फ़र्क नहीं पड़ रहा है कि आप वो सब्सक्रिप्शन ले रहे हैं या नहीं ले रहे। बट जो एक चीज़ मैं बता दूं, जो प्लस सब्सक्रिप्शन या आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन लेके पढ़ रहे हैं बच्चे, वो लोग कहीं ना कहीं उन बच्चों से बहुत ज़्यादा आगे हैं जो कि नॉर्मल आपका यूट्यूब से पढ़ रहे हैं। कारण मैं बताऊं, क्योंकि वो प्रॉपर टेस्ट सीरीज़ दे रहे हैं, प्रॉपर लाइव क्लासेस ले रहे हैं, प्रॉपर एक स्ट्रक्चर कोर्स में है। अगर वो सेम मेहनत कर लें जो यूट्यूब वाले बच्चे हैं, ठीक है, तो वो ज़्यादा मार्क्स ला सकते हैं, ठीक है। अगर मेहनत नहीं करता बच्चा तो देखो सिलेक्शन नहीं होता है, फैक्ट है, बुरी बात है, मानना है मानो, मेरे को गाली देना है गाली दो, पर मैं आपको एक चीज़ बता दूं, मेहनत नहीं करोगे बच्चों, मैं भी क्या भगवान भी सिलेक्शन नहीं करा सकता है, ठीक है। मेरा ड्रॉप लगा था, मेरे को ड्रॉप लगा था, मैं 245 मार्क्स से 645 मार्क्स पे आया हूँ, ठीक है। मेरे को पता है इसके अंदर कितना मेहनत लगता है, ठीक है। और अभी I M S B H U के अंदर बैठा हुआ हूँ, I M S B H U के हॉस्टल के अंदर हूँ इवन, ठीक है। तो मैं इससे ज़्यादा मतलब क्या बोलूँ आपको, ठीक है। मेहनत लगता है बच्चों, मेहनत करना पड़ता है, जब तक आप एफर्ट्स नहीं डालोगे जब तक कुछ नहीं होगा। तो एक प्रॉपर कोर्स ज्वाइन करो जहाँ पे आपको लाइव क्लासेस मिल रही है, स्ट्रक्चर कोर्स मिल रहा है, आपकी वीकली टेस्ट सीरीज चल रही है और साथ में अनलिमिटेड एक्सेस है, कितनी भी बार भी देखो। मैंने ऑफलाइन के अंदर ये बहुत गलत फील करा था कि देखो मैं रात में पढ़ता था, रात में बारह बजे एक बजे पढ़ता था, उस टाइम पे कोई क्लास ही नहीं होती थी, मैं कैसे पढ़ूँ? मेरे को जो क्लास में पढ़ा होता था वही पढ़ता था, अगले दिन जाके डाउट पूछता था। अगर डाउट भी एक्स्ट्रा पूछ लिया तो भैया टीचर के पास कभी टाइम होता था कभी नहीं होता था, कोई डाउट फैकल्टी है या नहीं। बट यहाँ पे क्या है, सेम वीडियो को आप दोबारा रिपीट करके देख सकते हो तो आप एक्सेस कर पाओगे। बट अगर आप आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन ले लेते हो बच्चों तो आपको पर्सनल गाइडेंस मिलती है, आपको एक पर्सनल एक मेंटर अलॉट कर दिया जाता है। देखो अगर आप ये कोड यूज़ करते हो ना चिराग टेन, तो एक चीज़ मैं बता दूं, आप मेरी गाइडेंस के अंदर तो ज्वाइन कर रहे हो, ठीक है, मैं आपको कम्युनिकेट कर लूँगा, ठीक है, जैसे भी है कम्युनिकेशन होगा जिससे कि हम आपस में बात कर सकें, कम्युनिकेट कर सकें, मैं आपको पर्सनली गाइड कर सकूं। आप मुझे बता दीजिएगा कि हमने ऐसा सब्सक्रिप्शन लिया है आपका कोड यूज़ करके, स्क्रीनशॉट लेके रखिएगा तो मैं आपको गाइड कर पाऊँगा। तो आपका ये जो पर्सनल गाइडेंस है ये तो आपको प्लस के अंदर भी मिल जाएगा अगर आप ये कोड यूज़ कर रहे हो तो, ठीक है। फिर साथ में एक स्टडी प्लानर है, स्टडी प्लानर आपको आइकॉनिक के अंदर मिलता है। स्टडी प्लानर मैं बहुत ज़्यादा प्लान करके दे नहीं सकता हूँ, बट मैं आपको ओवरव्यू आपको प्लान करके दे दूँगा, ठीक है। स्टडी मटेरियल जो है आपका, जो अभी डिलीवरेबल जो नोट्स हैं वो आपको मिलते हैं, बट यहाँ पे भी मिल जाएंगे बच्चों, बट आपके अंदर मिलेंगे, ठीक है। तो मेरे हिसाब से आपके खुद के हैंड रिटन नोट्स बहुत ज़रूरी है। मैं आज भी एमबीबीएस के अंदर भी अपने हैंड रिटन नोट्स बनाता हूँ, ठीक है, वो बहुत ज़रूरी है, वो मस्ट हैं बच्चों, वो हमेशा मस्ट रहेंगे, ज़िंदगी भर आपके साथ देने वाले हैं हैंड रिटन नोट्स। तो हैंड रिटन नोट्स तो मैं कह रहा हूँ कि आप प्लस सब्सक्रिप्शन लो या आइकॉनिक, आपको कहीं से भी नोट्स तो रिवाइज़ करनी है। हैंड रिटन होंगे तो आप खुद रिवाइज़ कर रहे होगे, अगर आपके अंदर ऐप में है तो आप वहाँ से रिवाइज़ कर सकते हो, तो ये बहुत ज़रूरी है। एक्सपर्ट गाइडलाइंस, ठीक है, ये सारी तो आपको हर जगह मिलती है, बट यहाँ पे आपको एक स्पेशली अलॉटेड होता है जो कि आपको प्रॉपर गाइडेंस देता है। फिर साथ में टेस्ट एनालिसिस है जो कि आपको यहाँ मिलता है। आप टेस्ट देते हो बट वहाँ पे एनालिसिस नहीं मिलता, आपका रिजल्ट आ जाता है, आप खुद को एनालाइज करते हो, बट यहाँ पे आइकॉनिक के अंदर आपको कोई एनालाइज करने वाला भी देते हैं। तो कुल मिला के वीआईपी ट्रीटमेंट है बच्चों। अगर आपको लगता है कि थोड़े से पैसा एक्स्ट्रा खर्च कर सकते हो, आप थोड़ा सा स्पेंड कर सकते हो, तो आप ये स्पेंड कर सकते हो, ठीक है। तो आप पूछोगे कि बैचेस कौन से हैं, देखो 28 तारीख को ही बैचेस शुरू हुए हैं NEET यूजी के लिए। एक जो बच्चे जो बिल्कुल हिंदी में चाहते हैं बैच हो, उन बच्चों के लिए निपुण बैच है, उन बच्चों के लिए निपुण बैच। और एक समर्पण बैच है, समर्पण बैच है जो कि मैक्स मैक्स लैंग्वेज चलता है, जैसे मैं पढ़ाता हूँ हिंदी प्लस इंग्लिश में। फिर एक नर्चर बैच है बच्चों जो NEET यूजी 23 वाले बच्चों के लिए, इनके लिए जो NEET यूजी 23 में देने वाले हैं, तो आप ये ज्वाइन कर सकते हो। तो एक लिमिटेड पीरियड ऑफर भी आया हुआ है, क्या अगर 12 महीने का सब्सक्रिप्शन या 24 महीने का सब्सक्रिप्शन लेते हो, साथ में आपको 2 महीने का सब्सक्रिप्शन आपको फ्री मिल जाता है। तो ये लिमिटेड पीरियड ऑफर है। इसका कारण मैं बताता हूँ आपको, वैसे ज़्यादा ज़रूरत है नहीं, बट ना neet की हर साल ना शिफ्ट हो रही है डेट्स, तो इसीलिए ये बहुत ज़रूरी है कि आपको एक थोड़ी सी सिक्योरिटी मिल जाए कि भैया आगे हो या पहले हो कोई फ़र्क नहीं पड़ता हमें, पर हमारे पास प्लान है, हमारा एक्सपायर नहीं हो रहा है, ठीक है। तो 2 महीने एक्स्ट्रा आपको सब्सक्रिप्शन मिल ही रहा है। तो आप पूछोगे, देखो आपका आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन के अंदर मैंने आपको 2 सब्सक्रिप्शन, देखो 18 महीने वाला थोड़ा सा वाजिब नहीं लगता है मेरे को, इसीलिए मैं आपको ज़्यादा बताता नहीं हूँ, बट आप 18 महीने वाला भी देख सकते हैं। देखो 1 लाख का सब्सक्रिप्शन होता है 2 ईयर का, और 1 ईयर का सब्सक्रिप्शन जो होता है वो होता है आपका 65,000 का। इस पर आपको 10% डिस्काउंट मिल जाता है, 10% डिस्काउंट मिल जाएगा, 90,000 का पड़ेगा और वो आपको 59,000 के आसपास का पड़ेगा। बट अगर आप प्लस सब्सक्रिप्शन लेते हैं, मेरे कोड से आपको मेंटर तो मिल ही जाएगा, ठीक है। कोड क्या यूज़ करना है, चिराग 10, चिराग टेन कोड आपको यूज़ कर लेना है, ठीक है। तो आपको बारह मंथ का जो सब्सक्रिप्शन है वो आपको मिलेगा अड़तीस हज़ार पाँच सौ के अंदर, ठीक है, जो कि आपको डिस्काउंट करके मिलेगा लगभग चौंतीस हज़ार का, ठीक है, लगभग चौंतीस हज़ार का पड़ेगा। और जो चौबीस महीने का सब्सक्रिप्शन है ये आपको कितने का पड़ेगा, फिफ्टी थाउजेंड का है, ये आपको फोर्टी फाइव थाउजेंड का पड़ेगा। देख रहे हो, थोड़ा बहुत मतलब डबल का डिफरेंस है, बट आपको सर्विसेज भी एक्स्ट्रा मिल रही है। अगर आपको वीआईपी ट्रीटमेंट चाहिए जो just go for iconic subscription. अगर आपको वीआईपी ट्रीटमेंट नहीं चाहिए, आप चाहते हैं कि हम खुद से कर लेंगे बट हमें यूट्यूब वालों से अच्छा पढ़ना है, हमें ऑफलाइन जो जा रहे हैं बच्चों उनसे अच्छा पढ़ना है, तो आप प्लस सब्सक्रिप्शन ले सकते हैं। वहाँ पर बहुत सारे बैचेस चल रहे हैं, आप कोई भी बैचेस जाके ज्वाइन कर सकते हैं, अनलिमिटेड एक्सेस है। ऐसा नहीं है कि एक बार ही ज्वाइन कर लिया तो सिर्फ एक ही बैच ज्वाइन कर पाओगे, बहुत सारे बैच में जाके ज्वाइन कर सकते हो, ठीक है। चलो, अगर किसी का कोई डाउट है तो बताओ। तो आपको कैसे लेना है, देखो अनअकैडमी ऐप डाउनलोड कर लेना है गूगल प्ले स्टोर से। ये तीन स्टेप्स हैं कि आपको सबसे पहले गूगल प्ले स्टोर पे जाके अनअकैडमी सर्च करना है, इंस्टॉल कर लेना है आपको, फिर NEET यूजी का आपको सेलेक्ट कर लेना है। फिर उसके बाद आपको प्लस चाहिए तो प्लस, नहीं तो फिर आइकॉनिक्स चाहिए तो आइकॉनिक। फिर नीचे ये जहाँ एडुकेटर कोड आ रहा है, जहाँ ये नीचे एडुकेटर कोड लिखा आ रहा है, यहाँ पे कोड याद से डाल देना चिराग टेन, यहाँ पे कोड याद से डाल देना है चिराग टेन, जिससे कि आपको दस परसेंट डिस्काउंट मिल जाए और आप मेरी गाइडेंस के अंदर ज्वाइन कर सको। मेरी गाइडेंस के अंदर ज्वाइन करोगे, आप मुझे बता दोगे तो मैं आपको मेंटर करूँगा। फिर उसके बाद क्या होता है, एक प्रोडिगी टेस्ट चल रहा है जो कि चौदह पंद्रह अगस्त को चलने वाला है। भारी भरकम प्राइस आ रहा है, ग्यारह करोड़ का प्राइस पूल है, एक ही बच्चे को ग्यारह करोड़ नहीं मिल रहा है, ठीक है, बता दूं मैं, बहुत बच्चे मेरे से पूछ चुके हैं सर हमें ग्यारह करोड़ मिल जाएगा क्या अगर हम फर्स्ट आएंगे। नहीं बच्चे, बट डिफरेंट डिफरेंट बच्चों को मिलेगा, ग्यारह करोड़ का प्राइस पूल है, डिस्ट्रीब्यूट होगा अलग अलग बच्चों में, ठीक है। तो ऐसे डेली प्रैक्टिस टेस्ट चल रहे हैं जो कि बारह जुलाई से शुरू हो रखे हैं, ठीक है, जो कि अट्ठाईस तारीख को भी हुआ था। दस क्वेश्चन थे, तीस मिनट थे, और जिसमें फर्स्ट जो था उसको हमें वन लकी विनर को आईपैड मिल जीतने का मौका मिला था। तो इसको आपको कैसे रजिस्टर कर सकते हैं, देखो अनअकैडमी की वेबसाइट है Unacademy dot com slash scholarship slash prodigy, यहाँ पे आप जाके आप रजिस्टर कर सकते हैं। इसके लिए आपको एक कोड की ज़रूरत होगी, कोड वही रहेगा चिराग टेन, कोड यूज़ कर लीजिएगा चिराग टेन, सिंपल सी बात। तो फिर इसके बाद हम शुरू करेंगे नोडल टिश्यू। अगर यहाँ तक किसी को कोई डाउट है तो बताओ। You completely are you completely prepare for NEET twenty one? Sir you are exactly right, कभी कोई कोचिंग खुलने का सवाल नहीं है। सही बात है बच्चे, देखो कोचिंग खुलने का सवाल नहीं है, इसीलिए मैं आपको बता रहा हूँ कि अभी जो बेस्ट प्लेटफॉर्म आपको प्रोवाइड हो रहा है, मैं बताऊँ और भी प्लेटफॉर्म्स हैं बट आपको ना लूप होल्स नज़र नहीं आते हैं। आप लूप होल्स नज़र करने की कोशिश करोगे ना तो आपको सबसे बेयर मिनिमम जो लूप होल्स मिलेंगे ना अनअकैडमी के अंदर मिलेंगे, ठीक है। अनअकैडमी के अंदर इसलिए क्योंकि यहाँ पे बहुत सारी फैकल्टीज़ हैं जो कि आपको पढ़ा रही हैं, ठीक है। ऐसा नहीं है कि चार पांच ही फैकल्टीज़ हैं जो कि घिसे पिटे पढ़ाए जा रहे हैं, पढ़े जा रहे हैं, ठीक है। यहाँ पे बहुत सारी फैकल्टीज़ हैं। कई बार ऐसा होता है बच्चे फैकल्टी बेस्ट हो बट आपको समझ नहीं आ रहा उस फैकल्टी का, तो आप क्या करोगे, आपके पास ऑप्शन ही नहीं है कोई दूसरे फैकल्टी का। यहाँ पे आपके पास पचास ऑप्शन है यार, आप पचास टीचर ट्राई करो, दिन के अंदर दो टीचर ट्राई कर रहे हो आप, एक महीने के अंदर एक ऐसा टीचर पकड़ लो जिससे आपको समझ लो कि बस मेरे को इसी से पढ़ना है और किसी से पढ़ना ही नहीं है। एक बार अगर आपने ऐसा कर लिया ना, सही बता रहा हूँ आपको, इससे बेस्ट कुछ नहीं होगा आप लोगों के लिए। एक बार आप पकड़ लो बेस्ट टीचर, उसके बाद बस भगवान के ऊपर छोड़ दो कि जी भैया हमें तो पूरी मेहनत करनी है, आगे होता रहेगा हमारा, ठीक है। तो ये बेस्ट चीज़ बेस्ट चीज़ है। चलो एग्जैक्टली, तो बा बिना स्ट्रगल के नहीं हो सकता भाई, तूबा सॉरी। चलो अभी देखते हैं नोडल टिश्यू। तो ना ये बहुत अच्छा सा डायग्राम है। ये थोड़ा सा कौन सा साइड है आपका, राइट साइड है। ये कौन सा है, राइट साइड है। ये कौन सा है, लेफ्ट साइड है। तो यहाँ पे देखो कि क्या है, सबसे पहला जो होता है ऐसे नोड होता है। सबसे पहला क्या होता है, ऐसे नोड। फिर क्या होता है, एट्रियल मसल्स होती हैं। फिर तीसरा होता है एवी नोड। फिर चौथा होता है बंडल ऑफ हिस। फिर फिफ्थ होता है right and left bundle branches. फिर सिक्स्थ होता है बच्चे आपका परकंजी फाइबर्स। और सेवन जो होता है वेंट्रिकुलर मसल। तो ये आपका मैकेनिज्म होता है। सपोज एक करंट आया तो करंट कहाँ से आएगा, ऐसे नोड से आता है और वो ऐसे सीक्वेंस में फैलता है। तो ये आपको डायग्राम बस ये याद रखने के लिए कि बस इतना, क्योंकि अभी मैं आपको चीज़ें बताने वाला हूँ इनके बारे में, नोडल टिश्यू के बारे में आपको बताने वाला हूँ। तो उसके पहले हल्का सा मैं वाटर ब्रेक ले लेता हूँ अपने लिए, ठीक है। अगर किसी को कुछ भी किसी भी टाइप का डाउट है तो जल्दी से बताओ, आ जाओ जल्दी से बताओ, डाउट बताओ ताकि हम शुरू कर सकें। बताओ किसी को कोई डाउट है तो बता दो यहाँ तक, किसी भी चीज़ से रिलेटेड। चलो आई होप किसी को डाउट नहीं है। देखो सबसे पहले मैंने आपको बताया जो जो मेन चीज़ें हैं ऐसे नोड के बारे में। देखो किसके बारे में, देखो ऐसे नोड के बारे में। देखो तो ऐसे नोड क्या है बच्चों, इसको हम बोलते हैं नोड ऑफ केथ। क्या बोलते हैं, के आई ई टी एच। देखो एनसीईआरटी में नहीं लिखा है इसलिए मैं अलग से लिखवा रहा हूँ बस आपको कि नोड्स ऑफ केथ भी बोला जाता है, ठीक है। फिर ये जो होता है ये कहाँ पे होता है, ये होता है right side of right atrium. ये कहाँ होता है, right side of right atrium होता है। और जो इम्पल्स होता है, जो इम्पल्स होता है ये जनरेट करता है हंड्रेड इम्पल्स पर सेकेंड। एक सेकेंड के अंदर हंड्रेड इम्पल्स जनरेट करता है, ठीक है। अब आप बोलोगे सौ बार धड़कना चाहिए दिल तो, बट नहीं, उसको कंट्रोल करके रखता है, ठीक है। इसको कोई कंट्रोल करके रखता है पैरासिम्पैथेटिक सिंपैथेटिक सिस्टम, जिसकी वजह से वो सेवेंटी के अराउंड सेट हो जाती है। तो इसको हम बोलते हैं पेस मेकर ऑफ हार्ट। इसको हम बोलते हैं पेस मेकर ऑफ हार्ट। यही है जो कि पेस या रिदम जो मेंटेन कर रहा है। फिर दूसरा होता है बच्चों एवी नोड। एवी मतलब होता है एट्रियो वेंट्रिकुलर। एवी मतलब क्या होता है, एट्रियो वेंट्रिकुलर। तो ये कहाँ होगा, जंक्शन पे होगा, एट्रियम एंड वेंट्रिकल के। ये होता है at the junction of Inter atrial and interventricular ventricular septum, I A और आई वी सेप्टम्स के बीच में होता है। इसको हम बोलते हैं पेस सेटलर, इसको हम बोलते हैं पेस सेटलर, क्योंकि ना ये ना ऐसे डिवाइड करता है, ये जो पेस होता है इसको आगे वेंट्रिकल्स में भेजता है। देखो एट्रिया में जनरेट हुआ बट वेंट्रिकल्स में भेजना है, तो ये क्या होगा, पेस सेटलर होगा। हेलो आरती, कैसे हैं आप? फिर थर्ड जो होता है वो होता है बच्चों बंडल ऑफ हिज। थर्ड जो होता है ये होता है bundle of His, H I S, देखो कैपिटल लिखा है मैंने, साइंटिस्ट का नाम है, ठीक है। तो बंडल ऑफ हिज होता है। तो ये कहाँ पे होता है बच्चों? ये होता है in interventricular septum, in interventricular septum. तो एक चीज़ मैं बता दूं यार, ये ना सेकंड्स मत याद रखना, ठीक है, कोई सेकंड्स आपके काम के नहीं है, बस आपको ये डायग्राम याद रखो। देखो डायग्राम याद रखो, राइट साइड में ऐसे नोड है, फिर उसके बाद बीच में जो है आपका एवी नोड आ गया, फिर उसके बाद बीच में इंटरवेंट्रिकुलर सेप्टम के अंदर बंडल ऑफ हिस आ गया। बंडल ऑफ हिस दो चीज़ों में डिवाइड कर दिया, left and right bundle branch. इसके अंदर, हाँ सही लिखे श्रेया, बिल्कुल सही लिखे हो, ठीक है। तो ये जो बंडल ऑफ हिज है ये दो चीज़ों में डिवाइड कर दिया, बंडल ऑफ हिज दो चीज़ों में डिवाइड कर दिया, left and right bundle branch, ठीक है। तो left and right bundle branch. फिर उसके बाद लास्ट जो होता है आपका परकेंजी फाइबर्स, परकेंजी फाइबर्स, परकेंजी भी नाम है, ठीक है, परकेंजी भी नाम है, परकेंजी आपका बहुत जगह नाम आता है, ठीक है, परकेंजी आपको बहुत जगह नाम सुनने को मिलता है, परकेंजी फाइबर्स, ठीक है। तो परकेंजी फाइबर्स जो होता है आपका वो देखो, ये होता है वॉल्स ऑफ वेंट्रिकल में होता है, ठीक है, वॉल्स ऑफ वेंट्रिकल में होता है। ये थिन होते हैं एंड फाइब्रस होते हैं, ठीक है। These arise from apex of ventricle, apex of ventricle, जो वेंट्रिकल का एपेक्स होता है ना, वहाँ से ये ओरिजिन करते हैं, क्या, परकेंजी फाइबर्स। तो यहाँ पे ना एक सीक्वेंस आपको याद रखना है, एक आपको सीक्वेंस याद रखना है, वो सीक्वेंस देखो, ठीक है। इसका अर्थ क्या है सर? बच्चे हिज मतलब हिज है, मतलब एक साइंटिस्ट का नाम है, जैसे मेरा नाम चिराग है, चिराग मतलब चिराग रहेगा, बंडल ऑफ चिराग, ठीक है, बंडल ऑफ हिज, ऐसे बंडल ऑफ हिज है वो, ठीक है। तो सीक्वेंस जो होता है बच्चों, ऐसे नोड होता है, ऐसे नोड होता है, फिर वहाँ से जाता है एवी नोड के अंदर, फिर जाता है एवी नोड के अंदर, वहाँ से जाता है बंडल ऑफ हिज के अंदर।
ठीक है। बंडल ऑफ हिज के बाद जाता है परकेंजी फाइबर्स के अंदर, परकेंजी फाइबर्स के अंदर, फिर वहाँ से मसल्स के अंदर जाएगा। तो यहाँ पे जो ये सारे ना पेस जनरेट करते रहते हैं, थोड़ा सा पेस जनरेट करते रहते हैं। तो ये जो पेस होता है ये 75 टू 100 मिली इलेक्ट्रॉन वोल्ट का होता है। जो एवी नोड जनरेट करता है 45 मिली इलेक्ट्रॉन वोल्ट का होता है। जो बंडल ऑफ हिज जनरेट करता है 38 मिली इलेक्ट्रॉन वोल्ट का होता है। और जो परकंजी फाइबर जनरेट करते हैं 20 टू 28 मिली इलेक्ट्रॉन वोल्ट का होता है। कितना? 20 टू 28 मिली इलेक्ट्रॉन वोल्ट का होता है। तो इतना आपको याद रखना है, ठीक है। तो अब ये जो होता है मैक्सिमम, मैक्सिमम यहाँ पे मिलता है ऐसे नोड के अंदर, इसीलिए क्या बोलते हैं इसको पेस मेकर, क्योंकि ये पेस बनाता है, सबसे डोमिनेंट है। फिर जो एवी नोड है वो बीच में प्रेजेंट होता है पेस सेटलर, क्योंकि उसको डिस्ट्रीब्यूशन में हेल्प करता है। बच्चे पूरा हार्ट इंपॉर्टेंट है, which part of heart is not important, पूरा हार्ट ही इंपॉर्टेंट है। अभी हम कंडक्टिव सिस्टम के बारे में बात कर रहे हैं, अभी हम पहले मसल्स के बारे में हमने एपिथेलियल टिश्यू के अंदर बात करा था कि अगर मसल के अंदर कुछ हो जाएगा तो क्या दिक्कत है। फिर हमने, हमने हार्ट के अंदर कस्प के बारे में जो हमने अभी कॉर्डे टेंडिने वगैरह पढ़ा, वो भी इंपॉर्टेंट है। क्यों? क्योंकि वही तो वॉल्व को मेंटेन करेंगे। अगर वॉल्व ख़राब हो जाएगा, वॉल्व रिजर्जिटेशन बोलते हैं हम, वो बीमारी अलग, वॉल्व डैमेज हो जाएगा, तो उसको तो वॉल्व्स के बारे में देखते हैं, ठीक है। तो वॉल्व के बारे में देखते हैं। वॉल्व के अंदर सबसे पहला वॉल्व जो हमें देखना है, जो सबसे पहला वॉल्व देखना है, एक देखना है हवर्सियन वॉल्व। हर हवर्सियन का कोई नाम नहीं है। देखो हवर्सियन मैंने आपको बोन जब पढ़ाई थी ना, जब भी आपको पढ़ाया था हवर्सियन कैनाल, तो ये हवर्सियन एक साइंटिस्ट है जिन्होंने बहुत ज़्यादा काम करा है, ठीक है, बहुत ज़्यादा काम किया, बहुत अच्छे साइंटिस्ट रहे हैं, इसीलिए उनके नाम पे बहुत सारी चीज़ें आपको बॉडी के अंदर देखने में मिलती है। तो हवर्सियन वॉल्व, तो आप ऐसा काम करो दुनिया आपका नाम जाने, ठीक है। तो हवर्सियन जी ने ये बहुत सीरियस ले लिया, दिल पे ले लिया था ये चीज़ को, तो इसलिए दिल के अंदर एक चीज़ ढूंढ डाली, हैवर्सियन वॉल्व ढूंढ डाला। तो हैवर्सियन वॉल्व के बारे में देखते हैं, ठीक है। हैवर्सियन वॉल्व क्या है, ठीक है। In right atrium, in right atrium blood is received from, blood is received from upper part of body, upper part of body through superior vena cava, superior vena cava, superior vena cava क्या, SVC भी लिख देते हैं, ठीक है। That is guarded by, that is guarded by Haversian valve. इसको गार्ड करता है हैवर्सियन वॉल्व। तो हैवर्सियन वॉल्व कहाँ पे है? सुपीरियर वेना कावा के अंदर है, ठीक है। फिर दूसरा वॉल्व होता है बच्चों यूस्टेचियन वॉल्व, यूस्टेचियन वॉल्व। यूस्टेशियन वॉल्व बच्चों, एक मैंने यूस्टेशियन ट्यूब पढ़ाई थी, यूस्टेशियन ट्यूब बताई थी, कार्टिलेज के बारे में बताई थी, ठीक है। इलास्टिक कार्टिलेज की बनी होती है, कहाँ होती है? कान को जो मिडल ईयर कैविटी होती है उसको आपके माउथ से जोड़ती है, कौन सा? नेजोफेरिंग्स से जोड़ती है, फेरिंग्स के पार्ट से जोड़ती है। तो यूस्टेशियन ने भी बहुत ज़्यादा काम किया है, यूस्टेशियन ने भी बहुत ज़्यादा काम किया है अपनी चीज़ों के ऊपर, इसीलिए यूस्टेशियन जी का भी बहुत नाम है। तो यूस्टेशियन जी ने काम क्या करा था, जो नीचे से जो ब्लड आ रहा है राइट एट्रियम में, नीचे जो लोअर पार्ट से जो ब्लड आ रहा है वो कौन लेके आता है? इंफीरियर वेना कावा। तो जो होता है in right atrium blood is received from lower body part, lower body part through inferior vena cava. IVC मतलब होता है inferior vena cava, and that is guarded by, that is guarded by Eustachian valve, Eustachian valve. तो ये सिंपल सिंपल वॉल्व्स आपसे पहले पूछे गए हैं, इसलिए मैं आपको पढ़ा रहा हूँ। आईवीसी, आईवीसी को कौन गार्ड कर रहा है? यूस्टेशियन वॉल्व। तो इतना आपको पता होना चाहिए, ठीक है। यहाँ तक किसी को कोई डाउट है तो बताओ। हेवर्सिन कैनाल, वॉक्समैन कैनाल, बहुत सही बात है, ठीक है। बच्चे मैं सर्कुलेशन से दो या तीन क्वेश्चन एक्सपेक्ट करता हूँ, दो या दो से तीन क्वेश्चन तो एक्सपेक्ट करता हूँ मैं सर्कुलेशन से कि दो तीन क्वेश्चन आ ही जाएंगे, ठीक है। फिर हम देखते हैं वॉल्व्स ऑफ हार्ट के अंदर आगे देखते हैं कि और कौन सा होता है। थर्ड एक वॉल्व होता है थिबेशियन वॉल्व, एक होता है थिबेशियन वॉल्व, थर्ड होता है थिबेशियन वॉल्व। तो थिबेशियन वॉल्व कहाँ पे होता है, ठीक है। ये होता है बच्चों, ये आपका होता है कोरोनरी साइनस के, जो हमने कोरोनरी साइनस पढ़ा था ना उसके अंदर होता है, ठीक है। तो राइट एट्रियम जो ब्लड लेता है कोरोनरी साइनस से, this guard the coronary sinus that opens into right atrium, जो कि राइट एट्रियम में ओपन हो रहा है उसको गार्ड करके रख रहा है किसको? कोरोनरी साइनस को। तो ये कोरोनरी साइनस के अंदर होता है। फिर चौथा वॉल्व देखो, ठीक है, चौथा वॉल्व नहीं है एक्चुअली, इसीलिए मैं आपको बताना है, ठीक है। चौथी जो चीज़ है वो थोड़ी सी इंपॉर्टेंट है, वो चीज़ आप देखो, ठीक है। हाँ exactly, maintenance of air pressure, ठीक है, इक्विलिब्रियम मेंटेन करता है टिम्पेनिक मेम्ब्रेन के अराउंड, ठीक है, एयर प्रेशर का, एयर को मेंटेन नहीं करता है वो। तो जो लेफ्ट एट्रियम जो होता है ना, एक कंसेप्ट लिखो, ठीक है, लेफ्ट एट्रियम रिसीव्स ब्लड। अभी तो हमने राइट एट्रियम की तीन चीज़ें पढ़ ली, अब लेफ्ट एट्रियम देखो। जो left atrium receives blood from the, कहाँ से आता है? पल्मोनरी, पल्मोनरी वेन्स, ठीक है। ये जो पल्मोनरी वेन्स होती हैं एक पेयर्ड होती है, पल्मोनरी वेन्स कितनी होती है? एक पेयर्ड होती है।
which have four openings, which have four openings, ऐसा चार ओपनिंग्स होती हैं पल्मोनरी वेन की, टोटल चार ओपनिंग्स होती हैं। दैट इज ओब्लिक, ठीक है, ये जो ओपनिंग है ये भी ओब्लिक है, तो ओब्लिक कुछ भी ओपन हो रहा है, सपोज ये ऐसे, सपोज ये चेम्बर है, ठीक है, इसके अंदर ना ऐसे ओब्लिकली ओपन हो रहा है, बट ओब्लिकली ऐसे ओपन हो रहा है, ये ऐसे टेढ़ा सा है, तो क्या इसको वॉल्व की ज़रूरत है? इसको वॉल्व की ज़रूरत है, क्यों? क्योंकि बैक फ्लो तो होगा ही नहीं। अगर ऐसे ओब्लिक है तो कभी भी बैक फ्लो तो हो ही नहीं पाएगा ना। अगर सपोज देखो ऐसे ओपनिंग है, ये ओब्लिक ओपनिंग है, तो अगर यहाँ से बैक फ्लो होगा तो यहाँ टकरा जाएगा ना, यहाँ रुक जाएगा, तो इसको कोई वॉल्व की ज़रूरत नहीं होती, ठीक है। तो यहाँ पल्मोनरी आर्ट, जो पल्मोनरी वेन होती है ना, जो पल्मोनरी वेन्स ही हैं, therefore no valves are required, तो कोई भी वॉल्व यहाँ पे रिक्वायर्ड नहीं होता, कोई भी वॉल्व यहाँ पे चाहिए ही नहीं पल्मोनरी वेन्स की ओपनिंग के लिए, ठीक है। तो कोई वॉल्व यहाँ पे प्रेजेंट नहीं होता, ठीक है। फिर उसके बाद फिफ्थ, अगर वेंट्रिकल्स की बात करें, वेंट्रिकल्स की बात करें तो दो होते हैं, लेफ्ट एंड राइट, ठीक है। यहाँ से जाता है एओटा, लेफ्ट वेंट्रिकल से जाता है एओटा एंड राइट वेंट्रिकल से जाता है आपका पल्मोनरी आर्टरी, पल्मोनरी आर्टरी। तो ये जो होता है ये दोनों गार्डेड किससे होते हैं, जो ये यहाँ पे जो गार्डिंग है, ठीक है, these are guarded by, these are guarded by क्या, एओर्टिक एंड पल्मोनरी वॉल्व, उनको हम बोलते हैं सेमी ल्यूनर वॉल्व्स। तो सेमी ल्यूनर वॉल्व्स दो होते हैं, एओर्टिक एंड दूसरा pulmonary, pulmonary, aortic valve and pulmonary valve. अगर किसी को समझ नहीं आया तो यहाँ से देख लो, रुको अभी अभी आई गेस विजिबल होगा, aortic and sorry aortic and pulmonary valve अभी विजिबल रहेगा आपको, देख लो एओर्टिक एंड पल्मोनरी वॉल्व। अगर यहाँ तक किसी को डाउट है तो बताओ, यहाँ तक किसी को भी कोई भी किसी भी टाइप का डाउट है तो बताओ। अगर वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कर दो, मेरे को बहुत अच्छा लगता है, ठीक है। फिर समरी देखते हैं अभी वॉल्स की कि कौन सा वॉल हमने कहाँ कहाँ पे पढ़ा। आज की क्लास में हमने बहुत सारे वॉल्स देख लिए, तो अभी वॉल्स बता देते हैं सर कि एक समरी सी बता दो कि जी हमें याद रहे ना रहे, एग्जाम टाइम पे क्या रिवाइज करें। तो समरी में देखो, एक होता है बाइकस्पिड वॉल, ठीक है, between left atria and ventricle, A and V मतलब एट्रिया एंड वेंट्रिकल। दूसरा tricuspid between right atria and ventricular in I atrioventricular septum, AV septum में होता है, ठीक है। फिर तीसरा वॉल्व हमने पढ़ा अभी हेवर्सियन वॉल्व, हेवर्सियन वॉल्व ये होता है right atrium and superior vena cava, या फिर सुपीरियर वेना कावा ओपनिंग बोल सकते हो, ओपनिंग बोल सकते हो, ठीक है, सुपीरियर वेना कावा ओपनिंग बोल सकते हो। चौथा Eustachian valve, Eustachian valve, Eustachian valve, चलो आप लोग बताओगे यूस्टेशियन वॉल्व कहाँ होता है। It's okay, it's okay Shreya, it's okay, कोई दिक्कत नहीं, ठीक है। यूस्टेशियन बताओ, यूस्टेशियन क्या होता है। फिर यूस्टेशियन के बाद एक पढ़ा था थिबेसियन, थिबेसियन भी बताओ कहाँ होता है, थिबेसियन वॉल्व कहाँ होता है। फिर सिक्स्थ आपका जो हमने लास्ट अभी अभी लेटेस्ट पढ़े हैं, कौन से, semi lunar valve, semi lunar valve ये कहाँ होते हैं, एओर्टिक एंड एओर्टिक, और दूसरा कौन सा ओपनिंग पढ़ा था हमने, पल्मोनरी, पल्मोनरी आर्टरी ओपनिंग, ठीक है। और pulmonary, pulmonary veins don't have any valves, इसके अंदर कोई वॉल्व नहीं होते, मतलब पल्मोनरी वेन के अंदर अलग जो वॉल्व, वॉल्व्स होंगे, जो वेनस वॉल्व्स होंगे तो वो होंगे pulmonary veins opening don't have valves, ठीक है, ओपनिंग डोंट हैव वॉल्व्स। तो यहाँ बताओ यूस्टेशियन वॉल्व किसी ने लिखा? नहीं लिखे, बड़े गंदे बच्चे हो यार। यूस्टेशियन जो होता है, यूस्टेशियन कहाँ होता है, जल्दी से बताओ। Right atrium and inferior vena cava, और जो थीबेशियन होता है right atrium and coronary sinus में, कहाँ होता है, कोरोनरी साइनस में होता है। इसके बाद हम पढ़ते हैं थोड़ा सा conductive, conductive system of heart, जिसके बारे में हम पढ़ चुके हैं। तो Cardiac Cycle से पहले हल्का सा कंडक्टिव सिस्टम देख लेते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे मैं छोड़ो अलग से ऐड करके बता देता हूँ, हल्का सा देख लो, ठीक है, हल्का सा देख लो बस इतना। Conductive system of heart, conductive system of heart के बारे में देख लो, कंडक्टिव सिस्टम ऑफ हार्ट के बारे में देखो, कुछ पॉइंट्स लिख लो बस यहाँ पे, जो कि मैं लिखवा रहा हूँ, तो पॉइंट वाइज लिखना है, ठीक है। कंडक्टिव सिस्टम ऑफ हार्ट में पॉइंट वाइज लिखना है, कुछ पॉइंट्स मैं आपको लिखवा रहा हूँ सीधा सीधा, वही आपको याद रखना है, ठीक है। चलो सबसे पहला पॉइंट आता है एसए नोड के बारे में, ठीक है, एसए नोड के बारे में। एसए नोड जो होता है जनरेट करता है, सॉरी एसए नोड जो होता है ये करता है जनरेट इम्पल्स एट 75 टू 100, ठीक है, 75 से 100 मिली इलेक्ट्रॉन वोल्ट का जनरेट करता है। एट की जगह ऑफ लिख लेना, ऑफ 75 टू 100 मिली इलेक्ट्रॉन वोल्ट। पहली बात तो ये हो गई। फिर आता है एवी नोड, फिर आता है एट्रियोवेंट्रिकुलर नोड, ठीक है। लोकेशन तो सभी को पता ही है कहाँ होती है, at the junction of, at the junction of inter atrial and interventricular septum.
Inter atrial and interventricular septum का जो जंक्शन होता है वहाँ पे आपको मिलता है, ठीक है। और ये जो होता है दूसरी जो चीज़ होती है towards, towards left hand corner of right atrium. जो राइट एट्रियम होता है उसका जो लेफ्ट हैंड कॉर्नर होता है उसके तरफ ये होता है। तो लेफ्ट हैंड इसके बारे में पता लग गया। और जो इम्पल्स जनरेट करता है ये forty five to sixty milli electron volt की जनरेट करता है। कितना? Forty five to sixty milli electron volt की जनरेट करता है। एक नोट करके एक पॉइंट लिख लो, refractory period is maximum in, maximum in cardiac muscle. जो कार्डियक मसल होती हैं उसके अंदर रिफ्रैक्टरी पीरियड मैक्सिमम होता है, ठीक है। देयरफॉर लीस्ट फैटीग होता है, देयरफॉर लीस्ट फैटीग होता है, सबसे कम फैटीग रहेगा, ठीक है। फिर इसके बाद जब बात करते हैं तो एवी नोड के बारे में बात करी जाती है। किसके बारे में? एवी नोड के बारे में। तो एवी नोड जो होता है ट्रांसमिट करता है, transmit impulse from atrial wall, atrial wall to the ventricular wall, ventricular wall through bundle of His, bundle of His, bundle of His के थ्रू ये ट्रांसमिशन कराता है। अब ये जो बंडल ऑफ हिज के थ्रू ट्रांसमिशन हो रहा है, ये बंडल ऑफ हिज का कितना होता है? Thirty five milli electron volt generation होता है, which is further connected to, which is further connected to Purkinje fibers, ठीक है, जो कि फर्दर कनेक्टेड होता है परकेंजी फाइबर्स के साथ, ठीक है, जो कि जनरेट करता है थर्टी मिली इलेक्ट्रॉन वोल्ट। कितना जनरेट करता है? थर्टी मिली इलेक्ट्रॉन वोल्ट, ठीक है। तो ये जो परकेंजी फाइबर्स है ना, ये तो याद रखो। एक यहाँ पे नोट करके एक पॉइंट लिखो, नोट करके याद रख लो, जो परकेंजी सेल्स होते हैं, परकेंजी सेल्स जो होते हैं are present in cerebellum and are most complex cell of our body. तो ये जो परकेंजी नाम के साइंटिस्ट थे, इन्होंने भी बहुत मेहनत खाई थी, हैवर्सियन और यूस्टेशियन जैसे, इन्होंने भी बहुत चीज़ें डिस्कवर कर दी थी। चलो आगे देखते हैं, आगे के कंसेप्ट देखते हैं कि आगे क्या है, ठीक है। If this conduction is not properly transmitted, अगर ये प्रॉपर ट्रांसमिशन नहीं हो रहा है then the heart block, क्या बोला जाता है, हार्ट ब्लॉक और AV nodal block, AV nodal block बोला जाता है, ठीक है। और एवी नोडल ब्लॉक होता है, देखो हार्ट ब्लॉक बोला जाता है, और जब एवी नोडल ब्लॉक होता है, ठीक है, इसको हम बोल दिया जाता है Stokes Adam syndrome, Stokes Adam syndrome या फिर वेंट्रिकुलर एस्केप बोला जाता है। तो ये थोड़े बहुत चीज़ें हैं जो कि आपको पता होना चाहिए, ज़्यादा डिटेल में नहीं, बट इतना सा आपको पता होना चाहिए कंडक्टिव सिस्टम ऑफ हार्ट के बारे में। तो ये आपको मिल जाएगा, घबराने की ज़रूरत नहीं है, ये पूरा आपको मिल जाएगा कंडक्टिव सिस्टम ऑफ हार्ट के बारे में। ये पूरा आपको स्लाइड एज इट इज़ जो भी मैंने लिखे हैं सारे पॉइंट्स आपको मिल जाएंगे, ठीक है। चलो, अगर किसी का कोई डाउट है तो बताओ यहाँ तक, अगर यहाँ तक किसी का कोई भी डाउट है तो बताओ मेरे को। चलो, अभी मेरे को आपके दो मिनट आपको वो नहीं दिख रहे हैं चैट, ठीक है। तो अगर किसी को कोई डाउट है तो बता दो, नहीं तो हम Cardiac Cycle के बारे में देखते हैं। तो Cardiac Cycle के बारे में देखो, आपने कुछ चीज़ें तो बहुत जल्दी से बहुत ज़्यादा सी प्रोमिनेंट सी आपने सुनी होगी। क्या क्या सुना है देखो, जो आपका दिल है वो कितनी बार धड़कता है एक मिनट में, हार्ट रेट कितना होता है, 72 बीट्स पर मिनट, ठीक है। एक मिनट में कितनी बार धड़क रहा है, 72। तो एक Cardiac Cycle, मतलब जो एक Cardiac Cycle है इसके कितना टाइम होगा, 60, एक मिनट में 72 टाइम्स धड़कता है, is equal to point eight second होता है, ठीक है। ये कितना होता है, 0.8 सेकेंड होता है। तो 0.8 सेकेंड की आपकी क्या होती है, Cardiac Cycle होती है। जब Cardiac Cycle की बात करते हैं तो कितना होता है बच्चों, 0.8 सेकेंड होता है। तो अब इसमें क्या होता है बच्चों, सबसे पहले तो ऐसे नोड कहाँ है, देखो सबसे पहले मैंने आपको कंडक्शन पढ़ाया, समझा रहा हूँ मैं अभी, ये पूरा लैंग्वेज में आपको लिखवा दूंगा, बट आपको समझो पहले। देखो ऐसे नोड होता है, फिर वहाँ से एवी नोड होता है, एवी नोड के बाद जाता है ये बच्चों बंडल ऑफ हिस के अंदर, फिर जाता है परकिंजी फाइबर के अंदर, परकिंजी फाइबर्स के अंदर वेंट्रिकुलर मसल होता है, वेंट्रिकुलर मसल होता है। और यहाँ पे जब ऐसे नोड से एवी नोड जा रहा होता है तो यहाँ पे एट्रियल मसल भी होता है, एट्रियल मसल होता है। तो जब भी नर्व इंपल्स ट्रांसमिशन होता है तो क्या होता है, मसल्स का कॉन्ट्रैक्शन होता है, ठीक है। तो सबसे पहले क्या होगा, जब ऐसे नोड से एवी नोड जा रहा होगा, ऐसे नोड से एवी नोड जा रहा होगा तो क्या होगा, एट्रियल कॉन्ट्रैक्ट करेगा, एट्रियल कॉन्ट्रैक्शन होगा। फिर क्या होगा, एट्रियल रिलैक्सेशन होगा।
जब तक एसए नोड से दोबारा एवी नोड नहीं आ जाता। तो एट्रियल रिलैक्सेशन ये पूरे एरिया में रहेगा, एट्रियल रिलैक्सेशन पूरे में रहेगा। बट जब एवी नोड से, जब एवी नोड से लेकर, एवी नोड से लेकर जब बंडल ऑफ हिज में जा रहा होगा तो क्या होगा, एट्रिया से वेंट्रिकल में जा रहा होगा। तो जब एट्रियल कॉन्ट्रैक्शन हो चुका होगा, एट्रियल कॉन्ट्रैक्शन हो चुका होगा, तो उसके बाद क्या होगा, वेंट्रिकुलर कॉन्ट्रैक्शन होगा, वेंट्रिकुलर कॉन्ट्रैक्शन होगा कुछ टाइम के लिए, वेंट्रिकुलर कॉन्ट्रैक्शन रहेगा कुछ टाइम के लिए। फिर क्या रहेगा बच्चों, वेंट्रिकुलर रिलैक्सेशन। फिर क्या रहेगा, वेंट्रिकुलर रिलैक्सेशन रहेगा, वेंट्रिकुलर रिलैक्सेशन रहेगा, वेंट्रिकुलर रिलैक्सेशन रहेगा। और वेंट्रिकुलर कॉन्ट्रैक्शन, जब एट्रियल कॉन्ट्रैक्शन हो रहा होगा तो उस टाइम पे क्या होगा, वेंट्रिकुलर रिलैक्सेशन रहेगा। तो अब एक चीज़ देखो, जो एक मस्त सी चीज़ मैं आपको दिखाता हूँ। देखो ये जो एरिया है, ये जो एरिया है, ये जो एरिया है जहाँ पे एट्रिया भी रिलैक्स कर रहा है और वेंट्रिकुलर भी रिलैक्स कर रहा है, जहाँ पे एट्रिया भी रिलैक्स कर रहा है, वेंट्रिकुलर भी रिलैक्स कर रहा है, इसको हम बोलते हैं joint relaxation phase, joint relaxation phase, ठीक है। तो अब एक चीज़ और बताऊँ, एक चीज़ और आपको बताता हूँ, ठीक है, हल्का सा। जो बीपी होता है, बीपी हम लिखते हैं एक सौ बीस बाय अस्सी एम एम एच जी, ठीक है, एम एम एच जी में लिखते हैं। तो ये जो सेम रहता है यूनिट ऊपर नीचे, तो जो ऊपर लिखते हैं उसको हम बोलते हैं सिस्टोल, इसको हम बोलते हैं सिस्टोल, नीचे वाले को बोलते हैं बच्चों डायस्टोल, इसको हम बोलते हैं डायस्टोल। तो सिस्टोल मतलब क्या होता है बच्चों, रिलैक्स, ओ सॉरी, सिस्टोल मतलब होता है कॉन्ट्रैक्ट, सिस्टोल मतलब क्या होता है कॉन्ट्रैक्ट, और डायस्टोल मतलब होता है रिलैक्स, ठीक है। तो अभी देखो Cardiac Cycle का ये जो डायग्राम मैंने बहुत सुंदर से ऐड किया है, इस चीज़ को हम समझते हैं। अगर किसी को कोई डाउट है तो बताओ यहाँ तक, ठीक है, यहाँ तक किसी को कोई डाउट है तो बताओ। सही लिखे हो इनोसेंट एंड श्रेया। देखो तो सबसे पहला जो फेज़ है, जो सबसे पहला जो फेज़ आपको दिख रहा है, क्या दिख रहा है, एट्रियल सिस्टोल का दिख रहा है। सबसे पहले क्या दिख रहा है, एट्रियल सिस्टोल, और ये कितनी देर का है, वन सेकेंड का है। तो ये कितना है, वन सेकेंड का है। वन सेकेंड क्या हो रहा है, एट्रिया का सिस्टोल हो रहा है। फिर उसके बाद पूरा जो फेज़ है पॉइंट सेवन सेकेंड क्या हो रहा है, एट्रियल डायस्टोल। एट्रियल डायस्टोल मतलब एट्रियल रिलैक्सेशन। जब एक सेकेंड हो गया तो जब उसके बाद क्या होगा, वेंट्रिकुलर ने कॉन्ट्रैक्ट करना शुरू करा, तो उसको क्या बोलते हैं, वेंट्रिकुलर सिस्टोल। तो उसको हम बोलते हैं, ये होता है पॉइंट थ्री सेकेंड का। कितना होता है, पॉइंट थ्री सेकेंड का। तो यहाँ पे मार्किंग्स देखो, पॉइंट वन सेकेंड का इंपॉर्टेंट है, ठीक है, पॉइंट सेवन सेकेंड इंपॉर्टेंट है। पॉइंट वन सेकेंड क्या हो रहा है, एट्रियल सिस्टोल हो रहा है। पॉइंट सेवन सेकेंड क्या हो रहा है, एट्रियल डायस्टोल हो रहा है, ठीक है। फिर उसके बाद पॉइंट थ्री सेकेंड क्या हो रहा है, वेंट्रिकुलर सिस्टोल हो रहा है, वेंट्रिकुलर सिस्टोल हो रहा है। और जो पॉइंट फाइव सेकेंड है, रेस्ट जो पॉइंट फाइव सेकेंड है वो क्या हो रहा है, वेंट्रिकुलर डायस्टोल हो रहा है, ठीक है। और जो, जो जॉइंट डायस्टोल है, जो टोटल जॉइंट डायस्टोल है वो कितना है, इतना है, ठीक है, ये आधा है। तो ये कितना होता है, पॉइंट फोर सेकेंड।
ये कितना हो रहा है, जॉइंट डायस्टोल हो रहा है। क्या हो रहा है, जॉइंट डायस्टोल, मतलब बहुत रिलैक्स कर रहे हैं। कितनी देर, पॉइंट फोर सेकंड। तो ये सारी चीज़ें हमें लिखनी ज़रूरी है, ठीक है। तो ये सारी लिखनी हमें ज़रूरी होती है। पहला देखो एट्रियल सिस्टोल, दूसरा एट्रियल डायस्टोल, एट्रियल सिस्टोल बार बार नहीं लिखूंगा, ठीक है, एट्रियल डायस्टोल शॉर्ट में लिखेंगे। फिर आता है वेंट्रिकुलर सिस्टोल, फिर होता है वेंट्रिकुलर डायस्टोल, वेंट्रिकुलर डायस्टोल, वो वेंट्रिकुलर सिस्टोल, वेंट्रिकुलर डायस्टोल, ठीक है। एक होता है फिफ्थ जॉइंट डायस्टोल। तो ये आपसे पूछा जाता है कि कितना कितना टाइम होता है। तो ये जो एट्रियल सिस्टोल होता है point one second, atrial diastole point seven second, ventricular systole point three second, ventricular diastole point five second, joint diastole point four second, ठीक है। पॉइंट फोर सेकेंड समझ आ गया ना, क्योंकि ये देखो यहाँ ये जो पॉइंट, पॉइंट फाइव सेकेंड है, इसका वन सेकेंड जो होता है कोलाइड करता है point, one second of atrial systole के। तो इतना आपको समझ आया, ऐसे आपका हार्ट धड़कता है। सबसे पहले क्या होगा, एट्रिया कॉन्ट्रैक्ट करेगा, फिर ब्लड जाएगा वेंट्रिकल के अंदर। देखो मैं आपको बताता हूँ सीक्वेंस, अगर मैं आपको बताऊँ Cardiac Cycle के अंदर तो क्या होता है। देखो एट्रिया कॉन्ट्रैक्ट करता है, blood goes to ventricle, ventricle contract करता है, वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्ट करता है, ठीक है, एंड एट्रिया रिलैक्सेस, ठीक है। वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्ट करता है, ब्लड पंप होता है, pump to aorta and pulmonary artery, ठीक है। फिर उसके बाद क्या करता है, वेंट्रिकल्स रिलैक्स करते हैं, वेंट्रिकल्स रिलैक्स होता है। बहुत सिंपल फॉर्म में बता रहा हूँ, बहुत कॉम्प्लेक्स होता है, आठ फेजेस होते हैं, वो इतने याद रखने की जरूरत नहीं है, वो पूरा मैं आपको थ्योरी लिखवा दूंगा अभी, ठीक है। तो वेंट्रिकल्स रिलैक्स हो जाते हैं, वेंट्रिकल्स रिलैक्स हो जाएंगे तो वापस जो होता है ब्लड यहाँ पे एट्रियल कॉन्ट्रैक्शन, वापस से Cardiac Cycle शुरू हो जाती है, तो एट्रियल कॉन्ट्रैक्शन हो जाता है। तो ये सिंपल है, ठीक है, ये सिंपल वे है, सिंपल एक्सप्लेनेशन है। तो इतना आपको समझ आया या नहीं? क्योंकि अभी मैं आपको थ्योरी लिखवाने वाला हूँ और थ्योरी बिलीव मी थोड़ा कॉम्प्लेक्स होने वाला है, ठीक है, थोड़ा कॉम्प्लेक्स होने वाला है। तो अगर यहाँ तक आप, आपको समझ नहीं आया, यहाँ तक किसी को भी डाउट है तो बता दो अभी, सो that मैं आपको वो डाउट क्लियर कर सकूँ। Please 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 speak out, मेरी क्लास के अंदर बोलना ज़रूरी है। मेरे को सर बोलने की ज़रूरत नहीं है, भैया मान के चलो, थोड़ा सा बड़ा हूँ आप लोगों से, भैया बोल सकते हो, जो बोलना है बोल सकते हो, बट आपको बहुत ध्यान से समझने की ज़रूरत है। अगर कोई भी चीज़ है तो बताओ जल्दी से, ठीक है। अगर कोई भी दिक्कत है तो बताओ, जल्दी से बताओ, जल्दी से जल्दी से बताओ, वेट कर रहा हूँ मैं आपके क्वेश्चंस का, नहीं तो फिर मैं शुरू कराऊंगा फिर आगे बढ़ेंगे। अगर किसी को कोई डाउट नहीं है तो जल्दी से बताओ।
चलो आई होप किसी को कोई डाउट नहीं है, तो आगे देखते हैं, ठीक है, आगे देखते हैं। अब Cardiac Cycle के बारे में पॉइंट्स लिखना शुरू कर दो, ठीक है। अब आपको लिखना है, समझ तो आपको आ गया, बेसिक मैंने आपको समझ समझा दिया है, जितना आपको ज़रूरत पड़ेगा neet के अंदर उससे ज़्यादा आपको ज़रूरत नहीं पूछा जाएगा। बहुत कॉम्प्लेक्स है यार Cardiac Cycle, आओगे एमबीबीएस करोगे, एक पूरा चैप्टर है Cardiac Cycle, समझ रहे हो, उसके अंदर बहुत डिटेल में पढ़ना है Cardiac Cycle के बारे में, तो ज़्यादा टेंशन मत लो, ठीक है। तो अब देखो बहुत सिंपल सिंपल वर्ड्स हैं, अभी लिखे जाओ बस। तो ऐसे नोड होता है वो इम्पल्स देता है, ऐसे नोड इम्पल्स देगा, ठीक है। एट्रियल डीपोलराइजेशन होगा, जब मसल्स पढ़ेंगे तो हमें पता लगेगा कि ये डीपोलराइजेशन की वजह से क्या होता है, कॉन्ट्रैक्शन होता है, ठीक है। That leads to contraction of atrias, contraction of atrias, ठीक है, मतलब दोनों एट्रियास का होगा। Cold atrial systole, this last for point one second, कितनी देर के लिए होता है, पॉइंट वन सेकेंड का होता है इन हेल्दी ह्यूमन। एक हेल्दी ह्यूमन होगा तो इतना रहेगा। फिर after depolarization, after depolarization repolarization, repolarization takes place and atrial muscles starts relaxing, and that phase and that is known as, उसको क्या बोला जाता है, एट्रियल डायस्टोल। उसको क्या बोला जाता है, एट्रियल डायस्टोल बोला जाता है। This last for point seven second, कितनी देर के लिए होता है, पॉइंट सेवन सेकेंड के लिए रहता है, ठीक है। सो, uh, एक चीज़ यहाँ पे नोट कर लो, ठीक है, एक चीज़ याद रख लो, during atrial diastole, during atrial diastole filling of blood into, uh, sorry, filling of blood from vena cava, uh, ये थोड़ा सा छुप रहा है देख लेना, vena cava and pulmonary, pulmonary veins takes place. तो इस टाइम पे क्या हो रहा है, फिलिंग ऑफ ब्लड होता है। तो ये आपका फर्स्ट जो फेज़ है वो आपको मैंने बता दिया। यहाँ तक किसी को कोई डाउट है नहीं आई गेस, तो अगर किसी को कोई डाउट है तो बता देना, ठीक है। चलो आगे देखते हैं, दूसरा, दूसरा क्या चीज़ है, दूसरा क्या कहना चाहता है। अभी हम इसको लिखते हैं ब्लू कलर से, बहुत प्यारे ब्लू कलर से लिखते हैं, ठीक है। तो अब क्या होगा, ऐसे नोड से एवी नोड में जाएगा, ऐसे नोड से कहाँ जाएगा, एवी नोड के अंदर। दूसरा क्या है, दूसरा फेज क्या है, AV node generates impulse, AV node generate करता है impulse after atrial depolarization, atrial depolarization के बाद जनरेट करता है। That leads to, that <clears throat> leads to ventricular depolarization, uh, that leads to नहीं, that causes ventricular contraction, that causes, ये जो जनरेट हुआ ना इम्पल्स, ये कॉज कर रहा है ventricular depolarization, that that leads to ventricular systole, this last 4.3 second. ये कितना होता है? 0.3 सेकेंड का होता है। फिर उसके बाद देन सेम वेंट्रिकुलर रिपोलराइजेशन होगा, रिपोलराइजेशन होगा, that causes, that causes ventricular diastole. इसमें क्या होता है? वेंट्रिकुलर डायस्टोल होता है। इसके बाद अगर यहाँ तक किसी को कोई डाउट है तो बताओ, वेंट्रिकुलर डायस्टोल तक अगर किसी को भी डाउट है तो बताओ, ठीक है। तो ये जो एंटायर जो भी होता है, एंटायर जो भी साइकिल होता है, this entire events occurring in one cycle is known as, is known one, one beat बोलेंगे, is known as cardiac cycle. एक बीट के अंदर जो हो रहा है इसको हम क्या बोला जाता है? Cardiac cycle बोलते हैं, ठीक है। तो चलो आगे देखते हैं। तो इसके अंदर क्या होता है? जॉइंट डायस्टोल होता है। एक होता है, एक होता है जॉइंट डायस्टोल जो होता है, जिसका मैंने आपको बताया कि पॉइंट फोर सेकेंड के लिए होता है। जॉइंट डायस्टोल कितनी देर के लिए होता है? पॉइंट फोर सेकेंड के लिए होता है। तो ये जो जॉइंट डायस्टोल होता है इसमें क्या होता है? Semi lunar valve, semi lunar valve close रहते हैं, इसमें सेमी ल्यूनर वॉल्व क्लोज रहते हैं, ठीक है। And maximum, maximum filling of blood into the ventricles, into the ventricles takes place during this phase, that is approximately 86 ml, approximately 86 ml होता है, ठीक है। तो पहली बात तो ये हो गई। फिर दूसरी बात देखोगे तो approx 36 ml of blood, approx 36 ml of blood filled, ठीक है। तो जो 36 ml ऑफ ब्लड जो होता है filled during atrial systole, atrial systole के टाइम पे 36 ml होता है। Therefore net blood after diastole is known as end diastolic volume, ठीक है। जितना भी ब्लड आपका वेंट्रिकल के अंदर है at the end of diastole, वो क्या बोलता है, एंड डायस्टोलिक वॉल्यूम या फिर ई डी वी, ये होता है 120 एम एल, ये इंपॉर्टेंट है, ठीक है, ई डी वी इंपॉर्टेंट है, एंड डायस्टोलिक वॉल्यूम, ठीक है। फिर उसके बाद after the ventricular, after the ventricular systole the amount of blood left into the ventricles, left into the ventricles is known as, क्या बोला जाता है बच्चों, किसी को याद है क्या बोला जाता है इस ब्लड को? सॉरी ये चेंज नहीं हुआ, आई एम सॉरी, एक बार रिकनेक्ट करना पड़ेगा मैं। क्या बोला जाता है जल्दी से चैट बॉक्स में लिख के बताओ, क्या बोला जाता है उस चीज़ को, क्या बोला जाता है? जो भी ब्लड बचा वेंट्रिकुलर सिस्टोल के बाद उस ब्लड को क्या बोला जाता है? उस ब्लड को बच्चे हम बोलते हैं, उस ब्लड को बोलते हैं end diastolic, oh sorry, end systolic volume, end systolic volume, ठीक है, एंड सिस्टोलिक वॉल्यूम। तो जो टोटल जो, अ, ये वॉल्यूम जो होता है ये होता है 50 एम एल, ठीक है। तो एक चीज़ और ये याद रखनी है, तीसरी चीज़ एक याद रखना है स्ट्रोक वॉल्यूम, स्ट्रोक वॉल्यूम, ठीक है। स्ट्रोक वॉल्यूम होता है amount of blood pumped by each ventricle in one beat, ये होता है स्ट्रोक वॉल्यूम होता है end diastolic volume minus end systolic volume, ये होता है 120 minus 50 is equal to 70 M L, ये आपको इंपॉर्टेंट है, ठीक है। फिर उसके बाद आपको याद रखना है फोर्थ पॉइंट, एक याद रखना है cardiac output, cardiac output, cardiac output क्या होता है ये बताना है आपको, ठीक है। कार्डियक आउटपुट क्या होता है? कार्डियक आउटपुट होता है amount of blood, amount of blood pumped by, बहुत सही लिखे श्रेया, बहुत सही लिखे, the amount of blood pumped by each ventricle in 1 minute is known as cardiac output, ठीक है। तो कार्डियक आउटपुट कितना होता है? स्ट्रोक वॉल्यूम इंटू में हार्ट रेट। तो स्ट्रोक वॉल्यूम कितना होता है? 70, हार्ट रेट कितना होता है? 72, that will be approximately 5 litre, that will be approximately 5 litre. तो ये सारी चीज़ें आपको पता होनी चाहिए, ठीक है। तो एक होता है कार्डियक रिजर्व, एक कार्डियक रिजर्व बोलते हैं हम, ठीक है। एक कंसेप्ट होता है कार्डियक रिजर्व का, एक कंसेप्ट होता है कार्डियक रिजर्व का, कार्डियक रिजर्व का, ठीक है। अब कार्डियक रिजर्व क्या होता है बच्चों, कार्डियक रिजर्व के बारे में जानना है। When heart beat goes to दो, अ, ढाई सौ से तीन सौ beat per minute, then the end systolic volume reduces to twenty M L, ठीक है। तो ये बोलते हैं कार्डियक रिजर्व। अब ये ट्वेंटी एम एल तक हो गया तो सोचो तीस एम एल और एक्स्ट्रा ब्लड है जो कि पंप हो सकता है हर एक बीट के साथ, पर हर एक बीट कितनी हो गई है, अब तीन गुना बीट हो गई है। तो टोटल जो कार्डियक रिजर्व के अंदर मैक्सिमम पाँच गुना आउटपुट बढ़ सकता है। जो पाँच लीटर आउटपुट है कार्डियक आउटपुट, वो आपकी बॉडी पच्चीस लीटर तक पहुंचा सकती है। मतलब पच्चीस लीटर ब्लड एक सेकंड, एक मतलब बीट के साथ, मतलब एक मिनट के अंदर पच्चीस लीटर ब्लड पंप कर सकती है। समझ रहे हो कितना एफिशिएंट हार्ट है, पच्चीस लीटर ब्लड, समझ रहे हो, बहुत ज़्यादा होता है बच्चों, बहुत ज़्यादा। आपकी एक वाटर जो टैंक होता है ना, वो आपका थाउजेंड लीटर का होता है, तो अगर पच्चीस लीटर देखोगे तो चालीस मिनट के अंदर पूरा टैंक भर देगा वो ब्लड से, अगर ऐसी कुछ चीज़ हो तो। इतना तेज़ हार्ट काम कर रहा है, इतना तेज़ मशीनरी है आपके हार्ट की। एफिशिएंसी देखो बच्चों, आपका ह्यूमन बॉडी बहुत ज़्यादा एफिशिएंट है। ये सारी चीज़ समझने की कोशिश करो, ठीक है। तो ये होता है कार्डियक रिजर्व। एक लास्ट चीज़ बता रहा हूँ, एक होता है कार्डियक इंडेक्स, एक होता है कार्डियक इंडेक्स। इसके अलावा आपको ज़्यादा ज़रूरत नहीं होगी। ये होती है cardiac output, cardiac output divided by total body surface area in metre square. तो जो आपका टोटल बॉडी सरफेस एरिया होता है वो होता है बच्चों वन पॉइंट सेवन, ठीक है। और जो कार्डियक आउटपुट है वो बच्चों होता है फाइव, तो ये अप्रॉक्सीमेटली जो निकलता आता है तीन। अब ये कार्डियक इंडेक्स इसलिए बनाया बच्चों, ये तीन कार्डियक इंडेक्स इसलिए बनाया, देखो ये होता है, अ, litre per metre square. Cardiac index इसलिए बनाया, जैसे मैं थोड़ा सा मोटा, आप थोड़े से पतले, तो हम दोनों का कार्डियक आउटपुट को कैसे मेजर कर सकते हैं कि दोनों का हार्ट कैसे काम कर रहा है। तो हम कार्डियक इंडेक्स देखते हैं कि जो मोटा होगा उसका सरफेस एरिया ज़्यादा होगा, जो कार्डियक आउटपुट है उसका कैसा होगा। तो कार्डियक आउटपुट तो ज़्यादा होना चाहिए ना, वो बच्चे जो मोटा है उसको ज़्यादा कार्डियक आउटपुट की ज़रूरत है, जो पतला है उसको कम कार्डियक आउटपुट की ज़रूरत है। तो बॉडी मेंटेन करती है, बॉडी पूरा रेशो को मेंटेन करती है, इसीलिए हमने इंडेक्स बनाया। क्या बनाया? Cardiac index. यहाँ तक किसी को भी कैसा भी आज की क्लास का कोई भी डाउट है तो मेरे से पूछ लो, क्योंकि हम कल फाइनल क्लास में नर्वस रेगुलेशन, हार्मोनल रेगुलेशन, फिर साथ में हम क्या-क्या देखने वाले हैं, ईसीजी, ईसीजी के बारे में देखने वाले हैं। फिर उसके बाद हम क्या देखेंगे, फाइनल जो भी बीमारियां कार्डियक हार्ट रिलेटेड हमारी बीमारियां हो सकती है वो हम देखेंगे कल, और बहुत ज़रूरी है वो देखना। अगर किसी को कुछ भी डाउट है तो जल्दी से पूछ लो। मैंने देखा है क्लास के अंदर बच्चे आखिरी में जाने लग जाते हैं, और जबकि मेरी पूरी क्लास के अंदर पूरा इंपॉर्टेंट रहता है, ऐसा कोई भी पार्ट ऐसा नहीं होता कि आप छोड़ के चले जाओ, ठीक है। तो जो भी बच्चे ऐसा करते हो वो ऐसा ना किया करो, ठीक है। बेशक बाद में आया करो, दोबारा आके देख लिया करो, ठीक है।
हाँ बच्चे श्रेया आपने सही लिखा है, बहुत सही लिखा है। चलो अभी आगे देखें, आगे देखें कि आगे क्या चीज़ें हैं हमारे ह्यूमन सर्कुलेटरी सिस्टम के बारे में। एनसीईआरटी क्या कहती है, हम बहुत ओवरव्यू देखते हैं एनसीईआरटी का, ठीक है, एनसीईआरटी का ओवरव्यू देखते हैं। तो इसमें क्या लिखा है, ब्लड वास्कुलर सिस्टम के बारे में लिखा है, जो कि मैं आपको बता चुका हूँ कि क्या होता है आपका, जो जिसमें हार्ट आएगा, आपका वेसल्स होगा, ये सारा क्या होगा, ब्लड वास्कुलर सिस्टम होगा, ठीक है। क्लोज हार्ट होता है, क्लोज सिस्टम होता है जिसके अंदर फ्लूइड हमारा सर्कुलेट करता है। हमारे पास चेम्बर्ड हार्ट है, कितना मस्कुलर चेम्बर है, ये कितने हैं, चार चेम्बर हैं हमारे पास, ठीक है, चार चेम्बर हार्ट रहता है। तो अब हार्ट की बात करते हैं हम कि हार्ट के बारे में क्या क्या बोलता है। तो हार्ट के बारे में एक चीज़ जो मैंने नहीं लिखा, मेसोडर्मली डिराइव्ड। अब ये सिंपल सी बात है, मसल्स मीजोडर्मल होती है, एक्सेप्ट एक मसल होती है आई के अंदर जो कि एक्टोडर्मल होती है। तो हर जगह क्या होगा, मीजोडर्मल ओरिजिन होगा, कहीं पे भी हार्ट की, कहीं पे भी मसल की बात कर लो तो, तो हार्ट जो है मीजोडर्मली डिराइव्ड होता है। कहाँ पे होता है बच्चों, थोरेसिक कैविटी के अंदर होता है, बिटवीन द लंग्स होता है, ठीक है। स्लाइटली टिल्टेड होता है लेफ्ट साइड में। साइज क्या होता है, क्लेंच्ड फिस्ट। क्लेंच्ड फिस्ट क्या होता है, ये मुट्ठी बंद कर दोगे तो ये होता है आपका क्लेंच्ड फिस्ट। ये क्लेंच्ड फिस्ट लगभग इतना हार्ट है मेरा, इतना देखो यहाँ रखोगे तो इतना हार्ट है मेरा, ठीक है, तो इतना हार्ट है क्या मेरा क्लेंच्ड फिस्ट, ठीक है। तो इसके अंदर जो इसकी कवरिंग है, कवरिंग है डबल वॉल्ड है, ठीक है, जिसको हम बोलते हैं पेरिकार्डियम, जिसके अंदर पेरिकार्डियल फ्लूइड होता है। इसके अंदर चार चेम्बर्स होते हैं, एट्रिया बोला जाता है, वेंट्रिकल बोला जाता है। दो अपर चेम्बर्स को एट्रिया बोला जाता है, नीचे वालों को वेंट्रिकल्स बोला जाता है। मस्कुलर वॉल होती है जिसको हम बोलते हैं इंटर एट्रियल सेप्टम बोलते हैं, ठीक है। फिर उसके बाद तुम्हारा कुछ होता है थिक वॉल होता है, जो थिक देखो थिन है, जो मस्कुलर है बट थिन है, ये चीज़ मैं आपको नहीं बताया। थिन जो होता है वो क्या होता है, इंटर एट्रियल सेप्टम, और जो थिक होता है इंटर वेंट्रिकुलर सेप्टम होता है। क्या होता है, थिक जो होता है इंटर वेंट्रिकुलर सेप्टम होता है, जो कि सेपरेट करता है लेफ्ट एंड राइट वेंट्रिकल्स को। फिर एट्रिया और वेंट्रिकल जो सेम साइड के हैं उसको डिफ्रेंशिएट कौन करता है, थिक फाइब्रस टिश्यू सेपरेट करता है, जिसको बोलते हैं atrio ventricular septum. Atrio ventricular septum के अंदर ओपनिंग्स होती हैं, एट्रियो वेंट्रिकुलर सेप्टम के अंदर ओपनिंग होती हैं, जो ओपनिंग होती है वो गार्डेड बाय वॉल्स होती हैं, ठीक है, जिसको हम बोलते हैं, जो बने होते हैं मस्कुलर फ्लैप या फिर कस्प से। किससे बने होते हैं, मस्कुलर फ्लैप या फिर कस्प से, जिसको हम बोल दिया जाता है ट्राइकस्पिड वॉल्व एंड बायकस्पिड या फिर माइट्रल वॉल्व। तो बायकस्पिड माइट्रल वॉल्व जो होता है वो कहाँ होता है बच्चों, लेफ्ट साइड में, और जो ट्राइकस्पिड वॉल्व होता है वो होता है राइट साइड में, जो कहाँ होते हैं, राइट साइड में, ठीक है। तो ये सिंपल सा कंसेप्ट है जो कि आपको पता होना चाहिए, ठीक है। तो ये राइट और लेफ्ट वेंट्रिकल के बीच में है। तो ये जो डायग्राम था ये सिंपल एनसीईआरटी का डायग्राम है, जहाँ पे हमने ये देखो दो चेम्बर देखे, यहाँ पे एसए नोड देखा, फिर हमने एवी नोड देखा, फिर उसके बाद हमने कॉर्डे टेंडिने देखे, राइट वेंट्रिकल देखे, लेफ्ट वेंट्रिकल देखा, बंडल ऑफ हिज हमने देख लिया था, इंटरवेंट्रिकुलर सेप्टम देखा, ये थिक है, ठीक है। पल्मोनरी आर्टरी देखा, पल्मोनरी वेन देखा, लेफ्ट एट्रियम देखा, ऊपर देखा एओटा या आर्च ऑफ एओटा। आर्च ऑफ एओटा के बारे में कल हमने पढ़ा था कि दो आर्चेस, राइट और लेफ्ट आर्चेस, ठीक है, हम में सिर्फ लेफ्ट आर्च होती है, ठीक है। फिर पल्मोनरी आर्टरी और पल्मोनरी एओटा के बारे में आप पढ़ ही चुके थे, इनके अंदर क्या होता है, सेमिल्यूनर वॉल्व होता है। फिर उसके बाद ओनली वन डायरेक्शन में फ्लो होता है, जो कि फ्लो के बारे में मैं कल आपको पढ़ा चुका हूँ, तो यहाँ ज़्यादा डिटेल में आना नहीं चाहिए। तो एंटायर हार्ट जो होता है कार्डियक मसल का बना होता है, एंटायर हार्ट जो होता है कार्डियक मसल का बना होता है। इसके अंदर जो वॉल्व जो होती हैं वेंट्रिकल्स की वो थिक होती हैं एज़ कंपेयर टू आपका एट्रियम। तो ये सिंपल सी बात लिखी है। तो ये जो स्पेशलाइज कार्डियक मस्कुलेचर जो होता है प्रॉपर डिस्ट्रीब्यूटेड है, जिसको हम बोलते हैं नोडल टिश्यू। इसको हम क्या बोलते हैं, नोडल टिश्यू। इसको हम बोल देते हैं नोडल टिश्यू बोला जाता है, ठीक है। तो नोडल टिश्यू के अंदर मैं आपको बता चुका हूँ किस किस के बारे में, ऐसे नोड के बारे में बता चुका हूँ, एवी नोड के बारे में बता चुका हूँ, लोकेशंस आपको बता चुका हूँ। फिर उसके बाद आपको बता चुका हूँ एवी सेप्टम से जाएंगे और फिर उसके बाद राइट और लेफ्ट बंडल्स में डिवाइड कर देंगे बंडल ऑफ हिज के अंदर, ठीक है, जो कि मिनट फाइबर्स देंगे, जिसको हम बोलते हैं परकेंजी फाइबर्स, जिसको हम बोलते हैं परकेंजी फाइबर्स बोलते हैं, ठीक है, जो कि वेंट्रिकुलर मस्कुलेचर को पेयर्स करेंगे और वापस डिवाइड कर देंगे। यहाँ पे ये रहा परकेंजी फाइबर्स के बारे में। परकेंजी सेल्स कहाँ पे होते हैं, सेरिबेलम के अंदर होते हैं, मोस्ट कॉम्प्लेक्स सेल है, तो वो क्या है, परकेंजी फाइबर्स, और उसके बारे में हो गया। तो ये जो होते हैं ये क्या होते हैं बच्चों, ये होते हैं ऑटो एक्साइटेबल। देखो, the nodal musculature has the ability to generate action potential without any external stimuli, that is auto excitable. इसीलिए इस हार्ट को क्या बोला जाता है, इसीलिए हम इस हार्ट को बोलते हैं, कौन सा बोलते हैं, मायोजेनिक हार्ट बोला जाता है। इसको क्या बोला जाता है, मायोजेनिक हार्ट बोला जाता है। तो however number of action potential, however number of action potential this could not be generated in minute vary in different parts of the nodal tissue. जैसे ऐसे नोड का जो होता है यहाँ सेवेंटी टू हंड्रेड लिख, seventy to seventy five per minute लिखा है, ठीक है, जो कि मेन होता है, इसीलिए ये जो seventy two seventy five minutes धड़कता है। एवरेज जो होता है सेवेंटी टू होता है, जो हम सेवेंटी टू मान के चलते हैं, एवरेज जो होता है हम सेवेंटी टू का मान के चलते हैं, ठीक है। फिर उसके बाद जो Cardiac Cycle के बारे में देखते हैं कि Cardiac Cycle के बारे में कुछ बातें जानते हैं जो कि बहुत अच्छे से एनसीईआरटी में लिखा गया। तो क्या लिखा है, all the four chambers of the heart are relax state. सबसे पहले रिलैक्स स्टेट में है, जो कि जॉइंट डायस्टोल जिसको बोला जाता है, जिसको हम क्या बोल देते हैं बच्चों, जॉइंट डायस्टोल बोल देते हैं। फिर उसके बाद बोलते हैं ट्राइकस्पिड और बाइकस्पिड वॉल्व ओपन है, ट्राइकस्पिड बाइकस्पिड वॉल्व ओपन है, और जो ब्लड है वो आ रहा है पल्मोनरी वेन वीना कावा से, जो कि लेफ्ट एंड राइट वेंट्रिकल्स में आ रहा है, ठीक है। कहाँ पे आ रहा है, राइट एंड लेफ्ट वेंट्रिकल्स के अंदर आ रहा है, ठीक है। ये सिंपल सा काम है, लेफ्ट और राइट वेंट्रिकल्स के अंदर आ गया, और sorry left and right ventricles के थ्रू आ रहा है, लेफ्ट एंड राइट एट्रिया के, मतलब sorry left and right atria के through left and right ventricle में आ रहा है। बट वो जो आ, वो क्यों आ रहा है, क्योंकि ट्राइकस्पिड और बाइकस्पिड वॉल्व ओपन है। तो अभी क्या हो रहा है, देखो सपोज ये है चेम्बर, में ऐसे बनाऊंगा, चार चेम्बर बनाऊंगा, तो यहाँ ऐसे ब्लड फ्लो कर रहा है, ऐसे ब्लड फ्लो कर रहा है, ये फर्स्ट स्टेज है, ठीक है, ये फर्स्ट स्टेज है, जॉइंट डायस्टोल की स्टेज है। फिर उसके बाद क्या हो रहा है, सेमी ल्यूनर वॉल्व यहाँ पे क्लोज है, सेमी ल्यूनर वॉल्व यहाँ पे क्लोज है, यहाँ सेमी ल्यूनर वॉल्व क्लोज है, तो यहाँ पे कोई ब्लड फ्लो नहीं हो पा रहा है, यहाँ पे एओर्टा और पल्मोनरी वो रहेगा। बहुत सिंपल डायग्राम बनाया है, ठीक है। सेमी ल्यूनर वॉल्व क्या है, क्लोज है। तो ये पहली स्टेज आपकी क्लियर हो गई, तो ये आपकी पहली स्टेज क्लियर हो गई, ये होगी आपकी पहली स्टेज, फर्स्ट फेज हो गया। फिर सेकेंड फेज पढ़ते हैं। यहाँ पे क्या हो रहा है बच्चों, जो ऐसे नोड है एक इंपल्स जनरेट करता है, तो अब यहाँ क्या होगा, एट्रियल सिस्टोल होगा, एट्रियल सिस्टोल होगा, एट्रियल कॉन्ट्रैक्शन होगा, ठीक है। अब एट्रियल कॉन्ट्रैक्शन के अंदर क्या होगा बच्चों, ये जो थर्टी परसेंट जो होगा, जो थर्टी परसेंट जो वो है वेंट्रिकल जो फिलिंग होगी thirty percent, that is approximately thirty six M L, that is approximately thirty six M L. वो कैसे, वो कैसे भरेगा, वो जो थर्टी सिक्स एम एल है वो कैसे भरेगा, वो होगा एट्रियल कॉन्ट्रैक्शन की वजह से। वो किसकी वजह से होगा, एट्रियल कॉन्ट्रैक्शन के अंदर। अब ये जो एट्रियल कॉन्ट्रैक्शन हुआ ये कंडक्टेड बाय वेंट्रिकल साइड, ठीक है। अब ये कंडक्ट हुआ वेंट्रिकुलर साइड जा रहा है, ठीक है, एवी नोड से एंड एवी बंडल। अब ये बंडल ऑफ हिज के थ्रू जा रहा है। अब वहाँ पे पीछे क्या लिखा था, सिर्फ बंडल लिखा था, बंडल ऑफ हिज का नाम नहीं दिया गया था। तो यहाँ पे क्या दिया गया है, बंडल ऑफ हिज बोला गया है। तो बंडल ऑफ हिज के थ्रू ये आगे इंपल्स ट्रांसमिट हो रहा है। फिर उसके बाद क्या हो रहा है बच्चों, फिर उसके बाद एंटायर मस्कुलेचर के अंदर चला गया। अब इसकी वजह से क्या हो रहा है, causes ventricular muscles to contract. अब इसकी वजह से क्या हो रहा है, वेंट्रिकुलर मसल्स कॉन्ट्रैक्ट हो रही है, तो तीसरा फेज आ गया। तो यहाँ पे तीसरा फेज आ गया वेंट्रिकुलर सिस्टोल का, ठीक है। And atria undergoes relaxation atrial diastole, ये तीसरा फेज आ गया, ठीक है। फिर अब वेंट्रिकुलर सिस्टोल के अंदर इंक्रीज करेगा ventricular pressure, ventricular pressure increase करा, जिसकी वजह से क्लोजर हो जाएगा ट्राइकस्पिड और बाइकस्पिड वॉल्व का। तो अब यहाँ क्या हो जाएगा, अगर ऐसे वॉल्व है तो ये बंद हो जाएंगे, बट यहाँ पे ये ओपन हो जाएगा, ये नीचे वाले वॉल्व ओपन हो जाएंगे, सेमी ल्यूनर वॉल्व ओपन हो जाएंगे, ठीक है। ये इसकी वजह से बैक फ्लो की वजह से बंद हो जाएगा, ठीक है। अब as ventricular pressure increases further the semilunar valves guarding the pulmonary artery and aorta are forced open, ठीक है। अब इसकी वजह से क्या ब्लड जो होगा वेंट्रिकल से फ्लो करेगा, ब्लड जो है वेंट्रिकल से फ्लो करेगा इन इन वेसल्स के अंदर, ठीक है, इन वेसल्स के अंदर फ्लो करने लगेगा। अब ये जो होगा वेंट्रिकल्स के अंदर से वेसल्स के अंदर फ्लो करने लगा, तो अब ये जो वेंट्रिकल्स होंगे ये रिलैक्स करने लग जाएंगे, ये जो वेंट्रिकल्स होंगे क्या होगा, रिलैक्स करेगा और जो प्रेशर होगा कम हो जाएगा। तो ये फोर्थ स्टेज आ गया फोर्थ स्टेज आ गया किसका, वेंट्रिकुलर डायस्टोल का। तो वेंट्रिकुलर प्रेशर गिरेगा और साथ में क्लोजर हो जाएगा सेमिल्यूनर वॉल्व का, सेमिल्यूनर वॉल्व का हो जाएगा, जिसकी वजह से प्रिवेंट होगा बैक फ्लो की ब्लड जो है वापस ना आ पाए वेंट्रिकल्स के अंदर, जो वेंट्रिकल से चला गया वो चला गया, वो वापस ना आ पाए, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें हैं। फिर उसके बाद as the ventricular pressure declines further, the tricuspid and bicuspid valves are pushed open by pressure in the atria exerted by blood. अब एट्रिया से जो एट्रिया के अंदर जो ब्लड है वो प्रेशर एक्सर्ट करेगा, जिसकी वजह से ये सब ओपन हो जाएगा, जिसकी वजह से ये सारा प्रेशर ओपन हो जाएगा। इसकी वजह से क्या होगा बच्चों, जो ब्लड होगा वो again move freely into ventricles. अब दोबारा जो ब्लड है वो वापस वेंट्रिकल के अंदर आ जाएगा। तो ये जो ventricles and atria are now again in the relax state, दोबारे वापस जॉइंट डायस्टोल की स्टेज में आ जाएंगे। तो अगेन जो फिफ्थ स्टेज है वो फर्स्ट स्टेज है, फिफ्थ या फिर फर्स्ट स्टेज में आ गया। फिर वापस ऐसे नोड इंपल्स जनरेट करेगा और सेम साइकिल रिपीट होगा। तो ये जो सीक्वेंशियल इवेंट हो रहा है इसको हम बोलते हैं Cardiac Cycle. तो ये जो होता है 72 बीट्स पर मिनट होता है, 0.8 सेकंड का होता है, ठीक है, 0.8 सेकंड का होता है। फिर उसके बाद जो होता है ये पॉइंट सेवेंटी एम एल का होता है, जिसको हम बोलते हैं स्ट्रोक वॉल्यूम, ठीक है। फिर उसके बाद ये 5 लीटर का होता है कार्डियक आउटपुट, जिसको मैं आपको बता चुका हूँ, ये एक्सप्लेन करने की ज़रूरत नहीं है, ये सब आप पढ़ लेंगे तो हो जाएगा, ठीक है। फिर उसके बाद आपको याद रखना है दो प्रोमिनेंट साउंड सुनाई देती है, ये मैं आपको नहीं लिखवाया हूँ, नोट इन नोट्स, ठीक है, इसको नोट करके रख लो, नोट्स के अंदर इसको नोट करके रख लो, ठीक है, एक बार ये सबको नोट करके रख लो कि नोट्स के अंदर, ठीक है। तो दो हार्ट साउंड सुनाई देती है, फर्स्ट हार्ट साउंड जो होती है लब होती है, और जो सेकंड हार्ट साउंड होती है वो होती है dub. First heart sound lub, second heart sound dub होती है, ठीक है, बस इतना। अब ये किस वजह से आती है ये पता होना चाहिए। जो लब होती है क्लोजर होती है ट्राइकस्पिड और बाइकस्पिड वॉल्व की, और जो सेकंड हार्ट साउंड होती है वो सेमिल्यूनर वॉल्व। बस आपसे इतना ही पूछा जाता है किसके क्लोजर पे कौन सा हार्ट साउंड बनता है, ठीक है। चलो, अगर किसी को कोई भी डाउट है तो बहुत ईजीली मेरे से फील फ्री करें, बिल्कुल आप रीच आउट कर सकते हैं मेरे से, कोई भी परेशानी हो आप मेरे से कभी भी डाउट क्लियर कर सकते हैं। ये मेरा टेलीग्राम चैनल है perfectioneet चैनल, इसको ज्वाइन कर लीजिए। Unacademy Profile है, इसको जाके मेरी फॉलो कर लीजिए। कोई भी दिक्कत हो आप मेरे को कॉन्टैक्ट कर सकते हैं कहीं पे भी, Chirag Jain 125 आपको कहीं पे भी यूज़र नेम आपको कहीं पे भी मिले आप मेरे को कॉन्टैक्ट कर सकते हैं, ठीक है। चलो bye bye everyone, let's crack it. But उससे पहले एक काम कर देना, इस वीडियो को लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब कर दो और जाते जाते बेल आइकन दबा देना ताकि कल लास्ट वीडियो है वो आप देख सको, ठीक है। चलो bye, good night, let's crack it, फोड़ देना एग्जाम। चलो बाय।